अगर आप सिर्फ 10वीं पास भी हैं और आपके पास laptop भी नहीं है तो भी आप बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं बिना एक पैसे की Investment किए। मैं आज के video में आपको कमाई का एक ऐसा अद्भुत तरीका बताने जा रहा हूं जिसके बारे में अभी तक किसी को जानकारी ही नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए मेरा अभी तक का सबसे बढ़िया और यूनिक पार्ट टाइम कमाई का तरीका लेकर आया हूं। मुझे आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते थे, सर हमें पार्ट टाइम कमाई का कोई ऐसा तरीका बताइए जो आपके हिसाब से सबसे अच्छा हो। तो दोस्तों मैं आज के video में आपको पार्ट टाइम कमाई का ऐसा तरीका बताने जा रहा हूं जिसके बारे में अभी तक इंटरनेट के ऊपर कहीं पर भी कोई भी जानकारी नहीं है। आपको जानकर हैरानी होगी कि मैंने ही 2005 में इस पर्टिकुलर कमाई के तरीके का एक तरह से कह लीजिए आविष्कार किया था, आज से करीब 15 साल पहले, लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से मैंने इसे छोड़ दिया था। लेकिन आज मैं आपको वही अनोखा पार्ट टाइम कमाई का तरीका बताने जा रहा हूं दोस्तों, क्योंकि आज 15 साल बाद टेक्नोलॉजी ने इतनी ज्यादा तरक्की कर ली है कि आप बहुत आसानी से उसी तरीके से बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं और वो भी सिर्फ अपने mobile phone से ही। फिर चाहे आप स्टूडेंट हैं, जॉब करते हैं, हाउसवाइफ हैं, कोई बिजनेस करते हैं, आप इस यूनिक तरीके से बहुत अच्छी पार्ट टाइम कमाई कर सकते हैं दोस्तों। आज का video थोड़ा लंबा होगा लेकिन बहुत ज्यादा जानकारियों से भरा हुआ होगा, आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा, तो video को अंत तक जरूर देखिएगा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है sanjeev kumar jindal। मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं और इतने सालों के एक्सपीरियंस के दम से ही मैं आपके लिए फुल टाइम जॉब और part time job से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। दोस्तों, इस दुनिया में और भारत में भी सबसे बड़ी समस्या है बेरोजगारी, यानी कि नौकरी का ना मिलना। आप इस सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी से जूझते हुए लाखों लोगों को रोशनी की एक किरण दिखाकर बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं। मतलब यह है कि जिन लोगों को पूरी कोशिश करने के बावजूद भी एक अच्छी नौकरी मिल ही नहीं पा रही है, आप उनको इस समस्या का सॉल्यूशन या समाधान देकर अपने लिए बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं दोस्तों। जैसे ही किसी भी कंपनी में कोई भी नौकरी निकलती है, सैकड़ों कैंडिडेट्स अपना एक बोरिंग सा 2-3 पेज का रिज्यूमे उस कंपनी में भेज देते हैं। उस कंपनी का एचआर या रिक्रूटमेंट डिपार्टमेंट उस तरह के सैकड़ों बायोडाटा से भर जाता है और ये सभी रिज्यूमेस या बायोडाटास देखने में एक जैसे ही लगते हैं। लेकिन अगर कोई समझदार कैंडिडेट अपना एक बोरिंग सा रिज्यूमे भेजने की बजाय इस तरह की अपनी एक Resume Website बनाकर उस कंपनी में भेजे तो आप सोचिए वो अलग से दिखेगा, अलग से आइडेंटिफाई किया जाएगा।
इस तरह की Resume Website में उस कैंडिडेट की पूरी डिटेल्स तो होंगी ही, इसके अलावा उस पर्टिकुलर कैंडिडेट का एक इंट्रोडक्शन वीडियो भी होगा जिसमें वो अपनी आवाज में खुद अपना परिचय देते हुए दिखेगा भी। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको यह सिखाने जा रहा हूं कि कैसे 100% free में सिर्फ अपने नए पुराने मोबाइल फोन से ही आप एक बहुत ही बढ़िया सुंदर Resume Website बना सकते हैं और आपकी जेब से एक पैसे की भी Investment नहीं होगी। अगर आप सिर्फ 10वीं पास हैं और वेबसाइट बनाना तो बहुत दूर की बात है, अगर आपको वेबसाइट की ज्यादा जानकारी भी नहीं है तो भी इस वीडियो के खत्म होने से पहले आप एक बहुत बढ़िया प्रोफेशनल सुंदर Resume Website banana सीख चुके होंगे। दोस्तों देखिए दोस्तों, एक एचआर रिक्रूटर होने के नाते मैं किसी भी अनएम्प्लॉयड कैंडिडेट की जो मन की स्थिति होती है उसके बारे में आपको जानकारी देता हूं। वो व्यक्ति ये सोचता है, यार मेरी मन मुताबिक नौकरी लग क्यों नहीं रही है, मेरे में कमी क्या है, आखिर क्या चीज है जो मैं करूं कि मेरी नौकरी जल्दी से लग जाए। अगर आप उसको ये आइडिया देते हैं कि भैया आपको जब जॉब के लिए अप्लाई करना है तो सिंपल सा रिज्यूमे ना देकर आपको एक बहुत बढ़िया इस तरह की Resume Website कंपनी में भेजनी है, उससे आप अलग से दिखेंगे, क्योंकि जब भी कोई नौकरी निकलती है सैकड़ों कैंडिडेट अप्लाई करते हैं, उस कंपनी में बैठे हुए रिक्रूटर या एचआर डिपार्टमेंट सारे रिज्यूमे देखते तक नहीं हैं। पहले 10-12 रिज्यूमे जो उनके हाथ में आ गए उन्हीं में से किसी को चूज कर कर वो रख लेते हैं, क्योंकि इतने सारे कैंडिडेट्स के सबके रिज्यूमे देखने का समय नहीं होता है दोस्तों। तो अगर कोई कैंडिडेट सिंपल सा रिज्यूमे भेजने की बजाय इस तरह की सुंदर सी Resume Website बनाकर भेजेगा तो वो अलग से दिखेगा और किसी भी कंपनी में एचआर डिपार्टमेंट या रिक्रूटर उसके रिज्यूमे को कम से कम देखेंगे तो सही। और अगर उसका रिज्यूमे ज्यादा से ज्यादा कंपनियों में देखा जाएगा तो उन कंपनी वालों को लगेगा यार ये कैंडिडेट तो वो यूनिक है, यूनिक तरीके से रिज्यूमे भेजता है, चलो इसको कम से कम इंटरव्यू के लिए बुलाओ। इस तरह से वो कैंडिडेट कम से कम इंटरव्यू के लिए तो पहुंचेगा और हो सकता है कहीं ना कहीं सेलेक्ट भी हो जाए। तो ये कारण है कि जल्दी से बहुत सारे कैंडिडेट्स जो जॉब ढूंढ रहे हैं अपनी Resume Website बनाने के लिए तैयार हो जाएंगे। अब आप सोचेंगे चलिए ठीक है, Resume Website banana तो मैं आपको सिखा दूंगा इस वीडियो में, आप सीख भी जाएंगे, लेकिन घर बैठे-बैठे सिर्फ अपने मोबाइल फोन से ही आपको वो भारतीय और विदेशी कैंडिडेट्स कैसे मिलेंगे जो आपसे अपना Resume Website बनवाना चाहेंगे और उसके बदले में आपको पैसे भी देंगे। तो दोस्तों, मैं आज आपको इसी वीडियो में एक नहीं दो दो ऐसे तरीके बताऊंगा जो 100% प्रैक्टिकल हैं, जिनके जरिए घर बैठकर सिर्फ अपने मोबाइल फोन से ही आपको भर भर के बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट मिल जाएंगे, भारत के और विदेशी भी, जो आपसे अपनी Resume Website बनवाना चाहेंगे और आपको पैसे भी देंगे।
देखिए दोस्तों, काम इस तरह से होगा। सबसे पहले मैं आपको 100% free में एक बहुत ही सुंदर world class professional resume website बनाना सिखाऊंगा। आप चिंता मत कीजिए, आप बिल्कुल सीख जाएंगे। आप ये मत मन में आने दीजिए जी हमारे बस का नहीं है, आपके बस का है। इस वीडियो के खत्म होने से पहले मेरी गारंटी है आप एक बहुत ही सुंदर Resume Website banana सीख जाएंगे। अगर आप ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं तो भी सीख जाएंगे। बहुत ही ज्यादा आसान है और मैं ये आपको सिखाऊंगा google के, जी हां, google कंपनी द्वारा संचालित एक 100% free website टूल के जरिए जो आपके मोबाइल फोन में बखूबी चलती है। और सबसे इंपॉर्टेंट, मैं आपको इस Resume Website में एक वीडियो डालना भी सिखाऊंगा। ये वीडियो डालने के लिए एक ट्रिक लगानी पड़ती है दोस्तों। जब तक आप वैल्यू एडिशन नहीं करेंगे तब तक पैसे नहीं कमा पाएंगे। आखिर कोई भी कस्टमर आपको एक सिंपल सा काम करने के पैसे नहीं देगा, बहुत ही सुंदर काम करके देंगे तो ही पैसे मिलते हैं। अपने काम में आपको कोई अनोखा सा एक तड़का लगाना पड़ता ही है, तभी आप बिकते हैं दोस्तों। उसके बाद मैं आपको दो दो मोबाइल ऐप्स पर लेकर चलूंगा, वो भी 100% free हैं, बहुत बढ़िया हैं, दुनिया उनके बारे में जानती है। और मैं आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकली कि कैसे आपको वो लोग, वो कस्टमर मिलेंगे जो आपसे एक Resume Website बनवाना चाहेंगे। मैं आज के वीडियो में जिन भी websites, मोबाइल ऐप्स या टूल्स के बारे में आपको बताऊंगा उनके बारे में दुनिया जानती है, ये सब वर्ल्ड फेमस हैं। लेकिन मैं इन्हीं websites, मोबाइल ऐप्स और टूल्स का इस तरह से कॉम्बिनेशन बनाकर आपके लिए लेकर आया हूं कि इस तरह के कॉम्बिनेशन के बारे में आज तक किसी को जानकारी ही नहीं थी। पर मैं आपको इन्हीं world famous mobile apps, websites और टूल्स का इस्तेमाल इतने अनोखे तरीके से करना आपको आज सिखाऊंगा कि किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि यह भी कॉम्बिनेशन है, इस तरीके से भी कमाई हो सकती है। तो चलिए बिना एक पैसा इन्वेस्ट किए सिर्फ अपने मोबाइल फोन से ही कमाई का एक नया तरीका आज सीखते हैं। तो दोस्तों ये है मेरे laptop का स्क्रीन। मैं अभी आपको अपने मोबाइल फोन पर भी लेकर चलूंगा। पूरा वीडियो बिना स्किप किए देखिएगा, तभी आप कमाई कर पाएंगे। बिल्कुल यूनिक तरीका है, दुनिया में पहली बार यह तरीका किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दिख रहा है। ठीक है, अब दोस्तों मैं google का वो टूल या औजार आपको दिखाता हूं जिससे आप प्रोफेशनल 100% free Resume Website बनाकर क्लाइंट को देंगे और बहुत अच्छी कमाई करेंगे। तो दोस्तों ये है वो टूल, इसका नाम है Google Sites. ठीक है, मैंने इस google के टूल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये इस तरह से आपके laptop पर खुल जाएगा। और अब ये रहा मेरा मोबाइल फोन। मैंने जैसे ही इस लिंक पर क्लिक किया ये मेरे मोबाइल फोन पर इस तरह से खुल गया। अब गौर से देखिएगा दोस्तों, आपने इस google के टूल या औजार को डेस्कटॉप मोड में चलाना है तभी ये चलेगा। ठीक है, वो कैसे चलेगा आप देखिए। सबसे ऊपर राइट हैंड में जहां तीन डॉट्स हैं यहाँ क्लिक कर दिया, एक विंडो खुल गई। नीचे से जो थर्ड ऑप्शन है यहाँ लिखा है डेस्कटॉप साइट। मैंने जैसे ही यहाँ क्लिक किया ये google का टूल या औजार डेस्कटॉप वर्जन में या मोड में खुल गया, ठीक है। अब ये उसी तरह से काम करेगा जैसे laptop पर काम करता है। ये जरूर खोलिएगा दोस्तों, अदरवाइज ये टूल काम नहीं करता है। अभी मैं अपना मोबाइल फोन आपके सामने से हटा दूंगा, आपको आगे का सारा काम अपने laptop पर ही दिखाऊंगा, क्योंकि laptop का स्क्रीन बड़ा होता है, फॉन्ट बड़े होते हैं, मेरे लिए आपको समझाने में आसानी रहती है दोस्तों, ठीक है। आप सारा काम अपने मोबाइल फोन से ही कर पाएंगे, चिंता मत कीजिए, आपको laptop की जरूरत ही नहीं है। तो अब मैं वापस अपने laptop की स्क्रीन पर आ गया हूं। अब दोस्तों एक जरूरी इंफॉर्मेशन सुन लीजिए। जब भी आप किसी भी क्लाइंट से उसकी Resume Website बनाने का काम पकड़ेंगे, आपने उसको ये रिक्वेस्ट करनी है कि वो आपको अपने रिज्यूमे बायोडाटा की पूरी डिटेल्स तो भेजेगा ही ईमेल के जरिए, इसके अलावा वो एक नया जीमेल आईडी भी बनाएगा और उस नई बनी जीमेल आईडी को उसके पासवर्ड के साथ आपसे शेयर करेगा, ठीक है। क्योंकि गूगल साइट के इस टूल के जरिए जो हम एक 100% free में बहुत बढ़िया प्रोफेशनल Resume Website बनाने जा रहे हैं, वो एक जीमेल आईडी के जरिए ही बनती है दोस्तों, ठीक है। तो ये बहुत जरूरी है, ओके। तो जैसे ही आपको कस्टमर या क्लाइंट से उसके रिज्यूमे की डिटेल्स और एक नई ईमेल आईडी और पासवर्ड मिल गए, उसके बाद आपने कैसे काम करना है अब आप देखते जाइए। सबसे पहले आपने यहाँ राइट हैंड में सबसे ऊपर यहाँ आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको ये जो एस दिख रहा है ये कुछ भी ए बी सी डी कुछ भी हो सकता है जब आप अपने मोबाइल फोन या laptop पर खोलेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। मैं नीचे आऊंगा और जहां लिखा है ऐड अनदर अकाउंट, यहां पर दोस्तों क्लिक कर देना है और यूज अनदर अकाउंट पर क्लिक करके यहां पर आपने कस्टमर या क्लाइंट द्वारा दिए गए ईमेल आईडी को डाल देना है जो उसने स्पेसिफिकली बनाकर आपको दिया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। यहां पर दोस्तों आपने कस्टमर द्वारा दिए गए पासवर्ड को डाल देना है। आप चिंता मत कीजिए दोस्तों, कस्टमर आपको ये ईमेल आईडी और पासवर्ड इसलिए दे देगा क्योंकि ये ईमेल आईडी और पासवर्ड तो उसने नया बनाया है स्पेसिफिकली अपने इस Resume Website के लिए, ठीक है। तो वो आपको दे देगा, वो आपने यहां डाल देना है और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हमने नेक्स्ट पर क्लिक किया, हम अपने इस google के टूल या औजार पर वापस पहुंच जाएंगे, ठीक है। यहां पर जहां गॉट इट लिखा है यहां क्लिक कर देंगे, ये विंडो हट जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों हम एक सुंदर सी प्रोफेशनल 100% free में बहुत बढ़िया Resume Website बनाना शुरू करेंगे। अब आप सबसे ऊपर देखेंगे दोस्तों, यहां पर वेबसाइट बनाने के बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं और अगर हमने Resume Website बनानी है तो उसके लिए ये टेम्पलेट बेस्ट रहता है, लेकिन इसके अंदर सिर्फ 3 पेजेस की ही हम वेबसाइट बना सकते हैं। मैं आज आपको 100% free में एक ऐसी वेबसाइट बनाना सिखाने जा रहा हूं जिसमें आप जितने मर्जी पेजेस की वेबसाइट बना सकते हैं, ठीक है। क्योंकि हो सकता है कि कोई कस्टमर कहे कि भाई मुझे तो 10 पेज की वेबसाइट चाहिए, मैं आपको ज्यादा पैसा देने के लिए तैयार हूं, ठीक है। तो अब आप उसको ये तो नहीं कहेंगे कि जी मैं तो सिर्फ 3 पेज की बनाना जानता हूं, ठीक है। तो आपको नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको बड़ी से बड़ी वेबसाइट बनाना सिखाऊंगा। आप सिर्फ 10वीं पास हैं तो भी बना लेंगे, अपने मोबाइल फोन से बना लेंगे, 100% free में बन जाएगी और पूरी जिंदगी चलेगी। इवन डोमेन नेम भी कभी भी खरीदना नहीं पड़ेगा आपके कस्टमर को, ठीक है। 100% free है, लाइफ लॉन्ग है, ओके। अब देखिए जहां पर ये प्लस का साइन है कलरफुल, मैं यहां क्लिक करूंगा तो दोस्तों यहाँ से अब हम एक वेबसाइट बनाना शुरू करेंगे, ठीक है। सबसे ऊपर देखिए जहाँ लिखा है एंटर साइट नेम, यहाँ आपने उस कस्टमर का नाम डाल देना है जिस कस्टमर के लिए आप ये Resume Website बनाने जा रहे हैं, ठीक है। मैं फिलहाल यहाँ पर अपना नाम डाल देता हूँ। अब आप देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है ऐड लोगो। देखिए अगर आप किसी व्यक्ति की Resume Website बना रहे हैं तो उसमें लोगो नहीं हो सकता है। लोगो तो किसी कंपनी का या बिजनेस का होता है दोस्तों, ठीक है। इसको अभी हम छोड़ देंगे और उसके बाद ये जो फर्स्ट पेज है वेबसाइट का, जिसको हम कह सकते हैं होम पेज, ठीक है, इसका हम एक नाम रख देंगे, ठीक है। इसका नाम हमने रख देना है इंट्रोडक्शन। सबसे पहले जो लिखा हुआ है उसे सेलेक्ट कर लेंगे, इसे रिमूव कर देंगे डिलीट बटन से, और उसके बाद यहाँ टाइप कर देंगे इंट्रोडक्शन। आप इसके अलावा कोई और नाम भी सोचकर रख सकते हैं दोस्तों। हो सकता है कस्टमर ही आपको कहे कि मुझे अपनी वेबसाइट के होम पेज में ये नाम लिखवाना है, ठीक है। आप उससे सलाह करके भी ये नाम डिसाइड कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ जो भी लिखा हुआ है इसको हम एडिट कर सकते हैं। जहाँ पर ये टाइटल लिखा है यहाँ से हम कोई भी टाइटल सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं अगर ये हेडिंग का टाइटल इस्तेमाल करना चाहूँ तो ये छोटा हो गया, ठीक है, और सिर्फ टाइटल पर ही छोड़ दें तो ये बड़ा हो जाता है, ये बेस्ट रहेगा। यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट बटन है यहाँ से हम अलग अलग फॉन्ट्स ले सकते हैं। देखिए ये देखिए ये बड़ा हो गया, ठीक है, और छोटा बड़ा आप कोई भी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप फॉन्ट का साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, और उसके बाद यहाँ से इसको बोल्ड कर सकते हैं, ठीक है, और यहाँ से इटैलिक कर सकते हैं। यहाँ से चाहे तो उसके नीचे एक आप लाइन डाल सकते हैं, ओके। यहाँ से आप चाहें तो एक लिंक भी डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ से देखिए हम चाहें तो इसका कलर बदलकर रेड कर सकते हैं। देखिए ये बेसिकली एक Resume Website है, अगर कलरफुल होगी तो बड़ी अच्छी लगेगी, ठीक है। तो आप इसको जितना ज्यादा हो सके कलरफुल बनाने की कोशिश कर सकते हैं। अभी फिलहाल हमने अपनी इस वेबसाइट के होम पेज का ये टाइटल रख लिया है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे। अब दोस्तों हम अपनी इस नई Resume Website की एक थीम डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। वो कैसे डिसाइड होगी, देखिए यहाँ जहाँ थीम का बटन है मैं यहाँ क्लिक करूँगा। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पर पाँच थीम्स दिख रही हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। सबसे पहली वाली थीम ऑलरेडी सेलेक्टेड है, यही आपको दिख रही है बाय डिफॉल्ट। हम चाहें तो जो नीचे वाली थीम्स हैं इनको भी ले सकते हैं। मैं आपको एक बार क्लिक करके दिखा देता हूं। देखिए मैंने ये क्लिक की तो ये देखिए थीम चेंज हो गई, ठीक है। उसके बाद ये डिप्लोमेट वाली थीम ली तो ये अलग हो गई, ठीक है। विजन वाली थीम ली तो ये थोड़ी सी और बदल गई, काफी चेंज हो गई, ठीक है। ये लेवल पर मैंने क्लिक किया, ये एक और थीम है, ये एक और थीम है, ठीक है। तो ये वाली जो थीम है ये बेस्ट लग रही है, तो फिलहाल मैंने ये रख ली। आप कोई भी इसमें से थीम इस तरह से सिर्फ क्लिक करके सेलेक्ट करके देख सकते हैं और रख सकते हैं। और अगर आप चाहें तो ये जो थीम है इसका कलर भी बदल सकते हैं। मैं आपको चेंज करके दिखा देता हूं। हर थीम के नीचे आपको कलर ऑप्शन मिलता है, ओके। अब देखिए यहां से हम एक दो कलर चेंज करके देख लेते हैं। मैं अभी यहां पर ये क्लिक करता हूं येलो पे। अब आप देखेंगे दोस्तों फिलहाल ये सिर्फ लाइन चेंज हो रही है क्योंकि अभी बाकी का पेज तो बना नहीं है, ठीक है। जब ये बाकी का भी पेज बन जाएगा तो यहाँ से हम जो भी कलर चूज करेंगे अपनी थीम का तो वो सारे पेज पर वही कलर दिखेगा, ठीक है। अब देखिए ये इस तरह से यहाँ से इसको चेंज किया जा सकता है। मैंने फिलहाल इसको येलो पे रख लिया है, ओके। यहाँ से आप चाहें तो इस थीम के फॉन्ट्स भी बदल सकते हैं, देखिए, ठीक है। फिलहाल मैंने ये कैपिटल ले लिया एक फॉन्ट, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हमने अपनी इस Resume Website के फर्स्ट पेज की थीम डिसाइड कर ली। अब दोस्तों हमारी ये जो हेडर इमेज है ये बेसिकली हमें इस नई थीम के साथ मिली है, लेकिन इसको भी हम कस्टमाइज करेंगे और सुंदर बनाएंगे, ठीक है। वो कैसे करेंगे मैं आपको दिखाता हूं। देखिए जहां लिखा है चेंज इमेज, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। देखिए जहां लिखा है सेलेक्ट इमेज, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए ये जितने भी आपको इमेजेस या फोटोग्राफ्स दिख रहे हैं ये सब कॉपीराइट free हैं और google का ये टूल जिसका नाम गूगल साइट्स है ये प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। इसके अलावा आप google सर्च करके भी और बहुत सारी थीम्स ला सकते हैं और यहां पर डाल सकते हैं। वो कैसे करना है मैं आपको दिखा देता हूं। जहां पे सर्च लिखा है मैं यहां क्लिक करूंगा और मैं यहां पर अब टाइप कर देता हूं हेडर, ठीक है। सर्च पर क्लिक कर दिया। दोस्तों ये google सर्च की सभी हेडर इमेज यहां दिख रही हैं, ठीक है। हम इनमें से कोई भी इमेज इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहां से ये एक इमेज सेलेक्ट कर ली, ठीक है, और उसके बाद ये सिलेक्ट पर क्लिक कर दिया। आप देखेंगे ये हेडर इमेज बदल गई। ओके, इस तरह से आप भी बदल सकते हैं। अगर कस्टमर देना चाहे तो कस्टमर भी दे सकता है, उसको भी आप यहां पर लगा सकते हैं। अब हम अपनी इस Resume Website के फर्स्ट पेज को डिजाइन करना शुरू करेंगे। राइट हैंड पे सबसे ऊपर जाएंगे जहां लिखा है इंसर्ट, यहां क्लिक कर देंगे। उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों मैं आपको ये जो डिजाइन बनाकर दिखा रहा हूं, आप चाहें तो इसमें बदलाव कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। मैंने एक डिजाइन आपको सिर्फ दिखाने के लिए यहां पर बनाना शुरू कर दिया है। सबसे ऊपर ये जो बॉक्स है यहां पर मैं अभी कुछ लिख दूंगा, ठीक है। यहां पर जो लाइन आपने लिखनी है ये आपका कस्टमर ही आपको प्रोवाइड करेगा, उसके रिज्यूमे या बायोडाटा में लिखी होगी, ठीक है। अभी मैं टाइप करता हूं। दोस्तों मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूं, मैं ये जो Resume Website बनाने जा रहा हूं ये किसी ग्राफिक डिजाइनर की है, ठीक है। अब मैं यहां पर कुछ टाइप करूंगा। अब दोस्तों मैंने यह लिखा I am sanjeev kumar jindal. यहां पर आप क्लाइंट का नाम लिख देंगे या कस्टमर का नाम लिख देंगे, ये ब्रैकेट के अंदर आएगा, उसके नीचे अ, और यहां पर फिर दोबारा से ब्रैकेट में वो जिस प्रोफेशन में है उस प्रोफेशन का नाम लिख देंगे। मैंने यहां लिखा ग्राफिक डिजाइनर, ठीक है, फ्रॉम, और उसकी जो लोकेशन है वो लिख देंगे यहां पर दिल्ली में। अब मैंने ये जो तीन ब्रैकेट्स लगाए हैं ये टेक्निकल रीजन है, अभी आप देखिएगा इससे ही एक सुंदर सा पेज बनता है, ठीक है। आपने भी इसी तरह से करना है। यहां पर फोटो लगेगी कस्टमर की, फिलहाल तो मैं अपनी लगा दूंगा, ठीक है। पहले हम इसी पोर्शन को एनहेंस करेंगे ताकि ये सुंदर लगे, मैं आपको दिखाता हूं। अब ये जो तीनों लाइनें लिखी है मैंने, मैंने इन तीनों को सेलेक्ट कर लिया। अब ऊपर जाएंगे जहां लिखा है नॉर्मल टेक्स्ट, यहां पर क्लिक करेंगे और जहां पर सब हेडिंग लिखा है ये सिलेक्ट कर लेंगे। अब देखिए बदल गया। अब देखिए जो सिर्फ नाम है कस्टमर का, जो सिर्फ नाम है वो ब्रैकेट के साथ, ठीक है, उसको सिलेक्ट कर लेंगे। ओके, इसको यहां से बोल्ड कर देंगे, यहां से बोल्ड होता है, ठीक है, और यहां से कलर चेंज कर देंगे सिर्फ इस पोर्शन का। इसको हमने रेड कर लिया, आप चाहे तो कोई भी कलर कर सकते हैं, ठीक है। अब हम नीचे के जो दो ब्रैकेट्स के अंदर लिखा हुआ है इनको भी सिलेक्ट करके इनका भी कलर एग्जैक्ट वही कर देंगे। ओके, अब दोस्तों ये जो आपको पूरा सेक्शन दिख रहा है हम इसका स्टाइल और कलर बदलेंगे। उसके लिए यहां जाएंगे जहां लिखा है सेक्शन बैकग्राउंड, ठीक है, मैं यहां क्लिक करूंगा। अभी दोस्तों ये सेक्शन रेगुलर पर ऑलरेडी सिलेक्ट है, उसके नीचे बाकी के सेक्शंस हैं, ठीक है। मैं आपको सेकंड वाला करके दिखा देता हूं, एम्फेसिस वन, ये थोड़ा सा माइनर सा फेडेड सा हुआ है, ठीक है। अब मैं आपको दूसरा भी करके दिखा देता हूं, एम्फेसिस टू। अब आप देखेंगे बिल्कुल बदल गया। आपको याद होगा दोस्तों हमने इस वेबसाइट के इस पेज का जो थीम कलर था वो येलो चूज किया था, याद होगा, ठीक है। अब वो यहाँ पर वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा इस तरह से एम्फेसिस टू पर क्लिक करने से, ओके। अगर हम चाहें तो इस सेक्शन में कोई इमेज या फोटोग्राफ भी डाल सकते हैं बैकग्राउंड में, और उसके लिए हम दोबारा से यहाँ आएंगे सेक्शन बैकग्राउंड पे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ से इस पर्टिकुलर येलो वाले सेक्शन में भी आप कोई इमेज अपलोड करके डाल सकते हैं या google से सर्च करके डाल सकते हैं। अब दोस्तों इस येलो सेक्शन में हम कस्टमर की एक फोटो डालेंगे। फोटो डालने से पहले ये जो सेक्शन है इसको हम थोड़ा सा छोटा करेंगे दोस्तों। देखिए यहां से होगा ये, आप देख रहे हैं, यहां से मैं इसको लेफ्ट में ड्रैग करूंगा तो ये छोटा हो जाएगा। अब ये जो स्पेस हमें मिल गया खाली, यहां पर अब हम फोटो डालेंगे। देखिए जहां ये इमेजेस लिखा है मैं यहां क्लिक कर दूंगा, अपलोड पर क्लिक कर दूंगा। मैंने अपनी एक फोटो यहां पर सेलेक्ट कर ली। क्लाइंट भी इसी तरह से आपको फोटो देगा। ये आपके फाइल्स पे दिखेगी आपके laptop में, और अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो आपके मोबाइल फोन के फोटोज या गैलरी सेक्शन में आपको दिखेगी, ठीक है। तो यहां से आप उसको अपलोड कर लेंगे। अब देखिए फोटो यहां पर आई है, ठीक है। इसको हम ड्रैग करके यहां ले जाएंगे और थोड़ा छोटा करेंगे, एडजस्ट करेंगे। वो कैसे करेंगे मैं आपको दिखाता हूं। देखिए मैं इसको ड्रैग करके वहां ले गया। अब मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लूंगा। अब मैंने इसको ड्रैग करके एक पोजीशन सेलेक्ट करके वहां पर छोड़ दिया, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं, बहुत आसान है। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, आजकल कोरोना काल में ज्यादातर लोग जो नौकरियां ढूंढ रहे हैं वो ये कोशिश करते हैं कि सारा काम ऑनलाइन ही हो जाए, ऑनलाइन ही इंटरव्यू हो जाए और सिलेक्शन हो जाए और उसके बाद वो जाकर ज्वाइन कर लें और हो सके तो ऑनलाइन ही काम भी कर लें, ठीक है। तो दोस्तों जिस कस्टमर या क्लाइंट की आप ये Resume Website बनाने जा रहे हैं, आप उससे ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो अपने मोबाइल फोन से ही अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन वीडियो रिकॉर्ड कर कर आपको भेज दे और वो इंट्रोडक्शन वीडियो आप उसकी इस Resume Website में डाल देंगे, ठीक है। वो कैसे डलेगा मैं आपको दिखा देता हूं। वो हमने यहाँ नीचे एक सेक्शन बनाकर वहां डालना है दोस्तों। सबसे पहले हम टेक्स्ट बॉक्स पर जाएंगे, यहां पर लिख देना है शॉर्ट इंट्रो वीडियो, ठीक है। अगर कोई कस्टमर या क्लाइंट आपको पूरा लंबा इंट्रोडक्शन वीडियो बनाकर देने के लिए तैयार है तो ये शॉर्ट हटा दीजिएगा, ठीक है दोस्तों, ओके। अब ये वाला जो सेक्शन है इसकी भी हम वैसी ही सेटिंग करेंगे जैसे ऊपर वाले सेक्शन की की थी, मैं आपको दिखा देता हूं। सबसे पहले ये टेक्स्ट पर जाएंगे, इसको हम हेडिंग पर रख लेंगे, ठीक है। और यहां से हम चाहे तो इसके फॉन्ट बदल सकते हैं, यहां से हम चाहे तो इसका साइज बदल सकते हैं फॉन्ट्स का, ठीक है। और यहां से हम इसको बोल्ड कर देंगे और यहां से हम इसका कलर चेंज कर देंगे। फिलहाल मैं इनका कलर रेड कर देता हूं। अब ये जो सेक्शन है इसकी सेटिंग करके हम इसे थोड़ा सा छोटा करेंगे। इस डॉट को हम लेफ्ट की तरफ ड्रैग करके ले जाएंगे तो ये सेक्शन छोटा हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। आप देखते हैं इस तरह से हो गया। अब इस सेक्शन को हमने यहाँ सेंटर में लेकर आना है दोस्तों, तो उसके लिए क्या करना है, अब आप देखेंगे दोस्तों यहां पर हमने अपना कर्सर ले आना है। जब ये साइन आ जाएगा तो हम इसको अगर ड्रैग करेंगे तो ये ड्रैग हो जाएगा। अब देखेंगे आप, मैं इसको सेंटर में ले आता हूं इस तरह से। आप चाहे तो इसको कहीं पर भी ले जा सकते हैं, देखिए, ठीक है। ड्रैग करके मैं इसको फिलहाल सेंटर में ले आता हूं, मैंने यहां इसको छोड़ दिया। आप कहीं पर भी रख सकते हैं इसको, ये आपकी चॉइस है। अब हम इस सेक्शन के नीचे कस्टमर या क्लाइंट का एक इंट्रो वीडियो डालेंगे जो कस्टमर ने ही दिया होगा। फिलहाल यहां पर मैं अपना एक वीडियो डालकर आपको दिखा देता हूं कि कैसे डालना है।
तो दोस्तों अब मैं आपको वो स्पेशल ट्रिक या तड़का बताने जा रहा हूं जिसके बारे में अभी तक बहुत ही कम लोगों को जानकारी है, लेकिन हम खास रिसर्च करके ये आपके लिए ढूंढ कर लाए हैं कि कैसे गूगल साइट पर जब हम कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो उसमें कोई भी वीडियो कैसे डालना है, उसकी एक स्पेशल ट्रिक है दोस्तों। अन्यथा वो वीडियो डल तो जाता है, लेकिन जब आप वो वेबसाइट किसी को भेजते हैं तो वो वीडियो चलता ही नहीं है। तो वो कौन सी ट्रिक है वो अब मैं आपको सिखाता हूं। तो कस्टमर की वो इंट्रो वीडियो ड्राइव के जरिए डलेगी दोस्तों, ठीक है। आपने कस्टमर को ये बोल देना है कि अपनी इंट्रोडक्शन वीडियो शूट कर कर अपने ईमेल आईडी की ड्राइव में डाल दे, तो वहां से आपने कस्टमर का इंट्रो वीडियो यहां पर अपलोड करके लाना है। वो मैं आपको दिखाता हूं कैसे करना है। अब आप राइट हैंड पे देखेंगे जहां ड्राइव लिखा है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों यहां पर आपको क्लाइंट या कस्टमर का वीडियो दिखेगा, ठीक है, जो उसने इस जीमेल आईडी के ड्राइव सेक्शन में डाला होगा। ओके, फिलहाल जैसा मैंने आपको बताया, मैंने अपना ही एक वीडियो आपको दिखाने के लिए यहां पर डाल दिया है। अब मैं यहां पर इसको क्लिक कर दूंगा और उसके बाद जहां नीचे इंसर्ट लिखा है यहां पर क्लिक कर दूंगा। तो आप देखेंगे दोस्तों हमारा ये इंट्रो वीडियो यहां पर अपलोड होना शुरू हो चुका है। थोड़ा सा समय लगेगा दोस्तों इंट्रो वीडियो यहां पर अपलोड होने में। अब दोस्तों यहां पर एक ये इंट्रो वीडियो आ गया है, ये यहां पर प्ले नहीं होगा। अभी मैं आपको प्रीव्यू में ले जाकर इसको प्ले करके भी दिखाऊंगा, ये आपको दिखाऊंगा कि अभी हमारी जो वेबसाइट बनी है वो देखने में कैसी लगती है, ठीक है। अभी ये जो इसके बॉर्डर्स हैं, इसका जो साइज है वीडियो का, इसको हम थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे, वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये जो भी डॉट्स दिख रहे हैं इनको आगे पीछे कर कर ये एडजस्ट हो जाएगी, आप देखिए। अब दोस्तों बहुत गौर से देखिएगा, मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं इस वीडियो की। अगर आप इसको स्किप कर देंगे, इसको नहीं देखेंगे तो ये आपकी Resume Website बन नहीं पाएगी, ठीक है। अब मैं कहना यह चाह रहा हूं दोस्तों कि ये जो आपने देखा एक शॉर्ट इंट्रो वीडियो, ये चलेगा तब अगर आप गूगल ड्राइव के अंदर ये सेटिंग करेंगे जो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं। बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो फिर आपके कमेंट्स आएंगे सर ये वीडियो तो डल गया, लेकिन जब हम इसको आगे कहीं भेजते हैं इस वेबसाइट को और वो इस वीडियो को चलाने की कोशिश करते हैं तो ये तो चलता ही नहीं है, ठीक है। तो ये अब आप देखिए कि आपने गूगल ड्राइव में वो कौन सी सेटिंग करनी है कि जिससे ये वीडियो चलेगा, ठीक है। अब मैं आपको वो दिखाता हूं। अब इस जीमेल आईडी की जिसके जरिए हम ये Resume Website बना रहे हैं, इस पर्टिकुलर जीमेल आईडी का मैं गूगल ड्राइव खोलूंगा, ठीक है। अब आप देखिएगा तो दोस्तों ये खुल गया गूगल ड्राइव। आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी आपको ये पूरी सेटिंग गूगल ड्राइव की अपने मोबाइल फोन पर भी ले जाकर दिखाऊंगा। दोस्तों मैं सब कुछ दिखाता हूं ताकि आप प्रैक्टिकली कमाई कर सकें, ठीक है, आप डोंट वरी। अब सबसे पहले हम वो वीडियो देखेंगे जिस वीडियो को हमने अपने Resume Website में डाला है। देखिए ये वीडियो था, ठीक है, इस पर मैं एक बार क्लिक कर दूंगा।
तो देखिए जैसे ही मैंने इस वीडियो पर क्लिक किया, ये ऊपर कुछ टूल्स खुले हुए आ गए, ठीक है। अब आप देखेंगे ये एक आइकन आपको दिख रहा है, गौर से देखिएगा, मैं यहां क्लिक करूंगा। अब आप देखिएगा गौर से ये पेज खुल गया। यहां पर जहां लिखा है गेट लिंक, उसके नीचे जहां चेंज लिखा है यहां क्लिक करेंगे। अब देखिए यहां लिखा हुआ एनीवन विद द लिंक, इसके सामने लिखा है व्यूअर, ठीक है। मैं यहां क्लिक करूंगा, देखिए तीन ऑप्शन आ गए। अब देखिए जहां व्यूअर लिखा है इस पर आपने ये क्लिक करना है, ये सेटिंग है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ही आपके Resume Website में डली हुई वीडियो चलेगी उस व्यक्ति के पास जो वो खोलकर चलाना चाहेगा, अन्यथा नहीं चलेगी, ठीक है। ये सेटिंग है, ठीक है। अब यहां पर क्लिक हो गया, ओके। अब मैं डन पर क्लिक कर दूंगा। अब यही google ड्राइव की सेटिंग मैं आपको अपने मोबाइल फोन में भी ले जाकर दिखाता हूं। ये आ गया मेरा मोबाइल फोन आपकी आंखों के सामने। दोस्तों हर मोबाइल फोन में google ड्राइव का एक ऐसा आइकन होता है, आप देख रहे हैं जो ये एरो आपको दिख रहा है, ठीक है, ये आपके मोबाइल फोन में भी होगा, आप ढूंढ लीजिएगा। इस आइकन पर मैं क्लिक कर दूंगा जहां ड्राइव लिखा है। अब अगर मुझे उस ईमेल आईडी के ऊपर लॉगिन करना है इस google ड्राइव में जो कस्टमर या क्लाइंट ने हमें दी है और उसके जरिए हम उसकी Resume Website बना रहे थे google के एक औजार के जरिए जिसका नाम था गूगल साइट्स, ठीक है। अब वो हम कैसे चेंज करेंगे google ड्राइव में, मैं आपको दिखा देता हूं। जहां सबसे ऊपर ये आपको एक रेड रंग का आइकन दिख रहा है, यहां मैं क्लिक करूंगा तो देखिए यहां पर मैं क्लाइंट की ईमेल आईडी डालकर उसके पासवर्ड के साथ यहां पर उसको अटैच कर दूंगा और google ड्राइव फिर उस क्लाइंट के जीमेल आईडी की मेरे मोबाइल फोन में खुल जाएगी। अभी फिलहाल मैंने वही ईमेल आईडी खोल रखी है तो अभी फिलहाल मैं इसको बंद कर देता हूं। अब मोबाइल फोन पर google ड्राइव की सेटिंग कैसे करनी है वो मैं आपको दिखा देता हूं। अब देखिए यही वो वीडियो है जो हमने अपनी Resume Website में डाला है, ठीक है। अब इसके नीचे तीन आपको डॉट्स दिख रहे हैं, मैं यहां क्लिक करूंगा। जहां ये शेयर का बटन है, गौर से देखिएगा, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब आप नीचे देखेंगे जहां लिखा है हु हैज एक्सेस, उसके नीचे लिखा है नॉट शेयर्ड, मैं यहां क्लिक करूंगा जहां नॉट शेयर्ड लिखा है। अब आप देखेंगे यहां पर लिंक लिखा है, उसके नीचे लिखा है चेंज, ठीक है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। उसके बाद देखिए एक विंडो खुल गई, उसके नीचे जहां व्यूअर लिखा है मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए नीचे लिखा है परमिशन अपडेटेड, ठीक है। तो इस तरह से हम अपने मोबाइल फोन में भी google ड्राइव में ये सेटिंग कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, दो मिनट लगते हैं। अब मैं आपको वापस अपने laptop पर लेकर चलता हूं और आगे का प्रोसेस दिखाता हूं। अब दोस्तों हम वापस अपने Resume Website पर चलेंगे जो हम बना रहे थे। अब दोस्तों हमने जितनी भी ये एक Resume Website बनाई है, हम देखते हैं ये बनी कैसी है, ठीक है। अब ये आप भी चेक कर सकेंगे कैसे, आपको मैं दिखाता हूं। सबसे ऊपर देखिए ये एक बटन है, यहाँ लिखा है प्रीव्यू, यहाँ क्लिक कर देंगे तो फाइनल होने के बाद वेबसाइट कैसी दिखेगी आप देख सकते हैं। ये इस तरह की दिखेगी। सबसे ऊपर कस्टमर का नाम होगा, यहाँ इंट्रोडक्शन लिखा है, कस्टमर का नाम, उसका डेजिग्नेशन, उसकी लोकेशन, यहाँ उसकी एक फोटो होगी और नीचे यहाँ है शॉर्ट इंट्रो वीडियो, ठीक है। कोई भी व्यक्ति यहाँ से क्लिक करके इस वीडियो को चलाकर देख सकेगा। इसको तीन अलग अलग मोड पे चला सकते हैं। देखिए यहां से मोबाइल फोन मोड पे, यहां से टैबलेट मोड पर, यहां से डेस्कटॉप या laptop मोड पे, ठीक है। मैं फिलहाल आपको ये laptop मोड पे चला के दिखाता हूं।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं मेरा।
मैंने अभी रोक दी। अब मैं इसको आपको मोबाइल फोन मोड पे भी दिखाता हूं कि कैसी दिखेगी। तो देखिए ये इस तरह से दिखेगी ये हमारी साइट, ठीक है। अब देखेंगे दोस्तों हमने इस वेबसाइट को जब मोबाइल मोड में चलाया तो ये यहाँ पर अलाइनमेंट थोड़ी सी हिली हुई है, ये अभी हम एडजस्ट करेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे करनी है, ठीक है। और ये नीचे आएंगे, अब देखिए ये है इंट्रो वीडियो, अगर कोई यहाँ पर क्लिक करेगा तो ये इंट्रो वीडियो उसके मोबाइल फोन में चलने लगेगा, ठीक है। अभी ये जो प्रीव्यू है यहाँ से हम बंद कर देंगे, जहां लिखा है एग्जिट प्रीव्यू। अब देखिए यहाँ पर ये मोबाइल फोन में थोड़ी सी अलाइनमेंट ठीक नहीं थी, ठीक है, इसको हम ठीक करेंगे। कैसे करेंगे वो बेसिकली यहां पर मैंने क्लिक कर दिया और इसको हम थोड़ा सा छोटा कर देंगे। देखिए यहां से मैं इसको ड्रैग करूंगा लेफ्ट की तरफ, देखिए ये छोटा हो गया। अब देखिए मैंने इसको छोटा कर दिया है, ठीक है। अब मैं दोबारा से प्रीव्यू पे जाके देखता हूं। अब आप देखेंगे ये ठीक आ रहा है। तो ये थोड़ी सी एडजस्टमेंट आप इस तरह से कर सकते हैं, बहुत आसान है, पांच सेकंड लगते हैं, ठीक है। तो हमने अपनी जितनी भी वेबसाइट अभी तक बनाई है आप प्रीव्यू में जाकर उसको देखते रहिए, ताकि अगर कहीं पर बदलाव करने हैं तो आपको वो करने चाहिए, क्योंकि ये हर तरीके से आपको दिखाता है कि आप मोबाइल फोन में अगर इसको देखेंगे तो कैसी दिखेगी, लैपटॉप पर देखेंगे और टैबलेट पे देखेंगे, ठीक है। तो आपको यहां से उसका आइडिया लग जाएगा, ताकि अगर कल कोई व्यक्ति आपकी इस वेबसाइट को अपने मोबाइल फोन में खोले तो ये यहां से डिसजॉइंटेड ना दिखे, ओके। तभी प्रोफेशनल लगेगी, सुंदर लगेगी, क्योंकि आपने आफ्टर ऑल इस Resume Website को बनाने के पैसे लेने हैं क्लाइंट से, ठीक है। तो आप अच्छी तरह से बनाइएगा, ठीक है। अब मैं यहां से प्रीव्यू को बंद कर देता हूं। अब हम इस पेज में नीचे आएंगे और इस पेज में नीचे फुटर ऐड करेंगे। एक सेक्शन होता है फुटर, ठीक है, जैसे फुटर नाम से ही पता चलता है पैर, ठीक है। तो सबसे नीचे वाला सेक्शन है ऐड फुटर, ठीक है। मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब यहां पर हम फुटर में कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालेंगे कस्टमर की, यानी कि अगर कोई भी व्यक्ति आपके कस्टमर या क्लाइंट से कॉन्टैक्ट करना चाहेगा तो वो डिटेल्स यहां पर सारी डलेंगी, ठीक है। ये डिटेल्स जाहिर है आपका कस्टमर या क्लाइंट ही आपको देगा जो आपसे ये Resume Website बनवा रहा है, ओके। अब मैं यहां पर कुछ डिटेल्स कैसे डालनी है आपको दिखा देता हूं। सबसे पहले इस फुटर का या इस सेक्शन का हम एक नाम डाल देंगे, गेट इन टच। अब देखिए ये जो स्टाइल का सेक्शन है ये अभी स्मॉल पर है, यहाँ मैं क्लिक करूंगा, इसको हमने टाइटल पर ले आना है, ठीक है। ये बड़ा हो गया, ठीक है। यहां से हम इसके फॉन्ट बदल सकते हैं, यहां से साइज बदल सकते हैं, ठीक है। यहां से हम इसको चाहें तो बोल्ड भी कर सकते हैं, ओके। इसका हम कलर भी चेंज कर सकते हैं, सेलेक्ट कर लिया और यहां से इसका कलर चेंज कर लिया, क्योंकि पूरी थीम में रेड कलर ही चल रहा है तो हमने इसको रेड कर लिया, ठीक है। अब हम इस सेक्शन का साइज यहां से इसको ड्रैग करके चेंज करेंगे, छोटा करेंगे। अब हम इसको यहां से देखेंगे, आप ड्रैग करके सेंटर में ले आएंगे। अब हम इसके नीचे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालेंगे कस्टमर की, ठीक है। वो कैसे डालनी है, देखिए ये राइट हैंड में जो सेक्शन है यहाँ पर लिखा है टेक्स्ट बॉक्स, यहाँ क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पर एक ये बॉक्स खुल गया। इसको मैं यहाँ से मूव करके ये गेट इन टच के नीचे ले आऊंगा। ये देखिए नीचे आ गया, देख रहे हैं आप, ओके। सबसे पहले हम यहाँ पर क्लाइंट का ईमेल आईडी डाल देंगे, हमने लिख दिया ईमेल। यहाँ पर जो क्लाइंट ने आपको अपनी ईमेल आईडी दी होगी वो यहाँ पर आपने कॉपी पेस्ट कर देनी है। मैं अभी एक ईमेल आईडी डाल देता हूं। उसके बाद एंटर करेंगे, उसके बाद क्लाइंट का व्हाट्सएप नंबर डाल देंगे।
ये व्हाट्सएप नंबर भी जाहिर है क्लाइंट ही आपको देगा। पहले आपने क्लाइंट जिस भी कंट्री में रहता है उसका कंट्री का कोड डाल देंगे। फिलहाल मैं एक इंडियन नंबर डाल रहा हूं तो मैंने इंडिया का कोड डाल दिया। मैं आपकी जानकारी के लिए दोस्तों बता दूं, अगर कोई भी व्यक्ति इस ईमेल आईडी के ऊपर सिर्फ अपनी उंगली रख देगा मोबाइल फोन पर तो वो सीधा इस ईमेल आईडी को ईमेल कर पाएगा। वो कैसे होगा वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। उसी तरह से ये जो नीचे व्हाट्सएप नंबर है, अगर कोई व्यक्ति यहां पर क्लिक कर देगा, ठीक है, इस वेबसाइट के ऊपर मोबाइल फोन पर ही, तो वो इस व्हाट्सएप नंबर पर पहुंच जाएगा और सीधे व्हाट्सएप कर पाएगा। उसको ये नंबर सेव वगैरह नहीं करना पड़ेगा। ये कैसे होगा मैं अभी आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा आगे। बेसिकली ये ईमेल आईडी और व्हाट्सएप नंबर क्लिकेबल बन जाएंगे, ठीक है। देखिए ये वैल्यू एडिशन दोस्तों आपको करना होगा, इसी चीज के तो पैसे दे रहा है आपको कस्टमर, ठीक है। उसके बाद नीचे डाल देंगे कस्टमर का कॉन्टैक्ट नंबर। अब देखिए ये जो हमने सेक्शन बनाया है, ठीक है, इसको हम थोड़ा सा एनहेंस करते हैं। इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए यहाँ पर जहां एक स्टाइल लिखा हुआ है, यहाँ से हमने सेलेक्ट कर लिया सब हेडिंग, ठीक है। देखिए बड़ा हो गया, अच्छा दिख रहा है। अब देखिए ये जो ईमेल आईडी है इसको हमने सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, इसको बोल्ड कर लेना है और इसका कलर बदल देना है, ठीक है। आप चाहे तो इसको कोई भी कलर रख सकते हैं, मैंने रेड रख लिया, ठीक है। अब देखिए ये जो अंडरलाइन है, मैं यहां से इसको क्लिक करके हटा सकता हूं, देखिए हट गया, ठीक है। उसके बाद ये जो व्हाट्सएप नंबर है इसको भी मैंने बोल्ड कर लिया और इसका भी कलर बदल दिया, और इसी तरह से ये जो कॉन्टैक्ट नंबर है इसको भी मैंने बोल्ड कर दिया और इसका भी कलर बदल दिया। अब मैं इस ईमेल आईडी को क्लिकेबल बनाना आपको सिखाऊंगा, यानी कि अगर कोई भी व्यक्ति इस ईमेल आईडी पर क्लिक करेगा तो वो इस व्यक्ति को डायरेक्ट ईमेल कर पाएगा दोस्तों, ठीक है। मैं आपको वो करके दिखाता हूं। ये जो ईमेल आईडी है इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। अब ऊपर आप देखेंगे ये जो एक लिंक का ऑप्शन है जहां लिखा है इंसर्ट लिंक, यहां क्लिक करेंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो नीचे आप देख रहे हैं कि एक लिंक बनाकर ऑटोमेटिकली इस गूगल साइट टूल या औजार ने हमें दे दिया है, ये, ये ऑटोमेटिकली बन जाता है, ठीक है। आपने बस यहाँ अप्लाई पर क्लिक कर देना है। बस इतना करते ही ये ईमेल आईडी क्लिकेबल बन चुका है, ठीक है। यानी कि अब किसी भी व्यक्ति को ये नोट करके उसको दोबारा से ईमेल टाइप कर कर ईमेल भेजने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, वो बस यहाँ क्लिक करेगा और वो ईमेल भेज पाएगा। मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा, ठीक है। उससे पहले मैं आपको इस व्हाट्सएप नंबर को भी क्लिकेबल बनाकर दिखाता हूं। इसको भी मैं सिलेक्ट कर लूंगा। मैं दोबारा इस लिंक पर जाऊंगा और यहां पर पहले हमने एक कोड टाइप करना है, ठीक है। उसके बाद मोबाइल नंबर पेस्ट करना है। ये जो कोड है ये कोड मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आप वहां से जाकर उसको कॉपी कर सकते हैं। अब आप देखेंगे दोस्तों यहां पर ये जो कंट्री कोड है और ये जो मोबाइल नंबर है उसके बीच में एक स्पेस है, इसको हटाना है, ये बहुत जरूरी है, नहीं तो फिर आपके कमेंट आएंगे जी हमारा तो व्हाट्सएप नंबर क्लिकेबल बना ही नहीं, ठीक है। तो ये बहुत जरूरी है, ओके। और उसके बाद अप्लाई पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब ये जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है ये भी क्लिकेबल बन चुका है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा प्रीव्यू में जाकर कि कैसा बना है, ठीक है। अब आप देखेंगे दोस्तों जैसे ही मैंने इसको क्लिकेबल बनाया इसका कलर चेंज हो गया है और इसके नीचे एक ये लाइन भी आ गई है। अब हम इसको सेलेक्ट करके इसका कलर दोबारा से रेड कर लेंगे जो ओरिजिनल हमारा कलर था, और ये लाइन हटा देंगे। अब मैं आपको प्रीव्यू में जाके दिखाता हूं कि ये ईमेल आईडी और व्हाट्सएप नंबर क्लिकेबल कैसे बने हैं और कैसे दिखते हैं। दोबारा ये प्रीव्यू का सेक्शन जो है यहाँ जाएंगे तो अभी ये मोबाइल पर हमने सेलेक्ट कर रखा है तो ये मोबाइल ही दिख रहा है, ठीक है। मोबाइल पर हमारी साइट ऐसी दिख रही है, ठीक है।
अब हम नीचे आएंगे तो देखिए ये ईमेल आईडी है, ये व्हाट्सएप नंबर है। अब आप देखेंगे यहाँ पर ये थोड़ा सा डिसजॉइंटेड सा लग रहा है, ठीक है। इसको अब हम चेंज करेंगे, थोड़ा सा बदलाव करेंगे इसमें, और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि ये क्लिकेबल कैसे हैं, ठीक है। अभी फिलहाल मैं यहाँ से इसको बंद करके वापस जाऊंगा और नीचे आऊंगा। अब देखिए दोस्तों, मैंने इसकी थोड़ी सी सेटिंग चेंज कर दी, मैंने इसको छोटा कर दिया इस सेक्शन को, ठीक है, यानी फॉन्ट वगैरह मैंने छोटे कर दिए। अब मैं देखता हूं कि ये प्रीव्यू में कैसा दिखता है। मोबाइल फोन का ही प्रीव्यू देखते हैं, ठीक है। देखिए अब ठीक दिख रहा है क्योंकि मैंने फॉन्ट छोटे कर दिए। तो ये आपको करते रहना है दोस्तों, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। अब मैं यहां पर आपको क्लिक करके दिखाता हूं ईमेल आईडी और व्हाट्सएप, ठीक है, कि क्या ये क्लिकेबल बने भी हैं, ठीक है। तो पहले ईमेल पर क्लिक करूंगा। देखिए मैंने जैसे ही क्लिक किया, ये मेरे laptop में एक सेक्शन खुल गया, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक। यहां से ईमेल किया जा सकता है इस ईमेल आईडी पर, ठीक है। अब मैं आपको मोबाइल फोन पर भी दिखाता हूं। अब यही साइट जो हम बना रहे हैं दोस्तों, ये मेरे मोबाइल फोन पर आपको दिख रही है, ठीक है। अब मैं अगर इस ईमेल आईडी पर क्लिक करता हूं तो आप देखते हैं मैं सीधा इस व्यक्ति को ईमेल कर पा रहा हूं, ये सीधा मैं जीमेल पर पहुंच गया, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ये क्लिकेबल बन चुका है, ओके। अब मैं दोबारा से laptop पर आता हूं। अब मैं ये विंडो बंद कर देता हूं। अब मैं अपने laptop के ऊपर व्हाट्सएप नंबर पर अगर क्लिक करता हूं तो आप देखेंगे ये क्लिकेबल बन चुका है दोस्तों, ठीक है। आपको पता ही होगा कि laptop पर भी आप व्हाट्सएप चैटिंग कर सकते हैं, ठीक है। मैं यहां से अगर क्लिक करूंगा तो मैं चैट कर पाऊंगा, ठीक है। अब मैं अपने मोबाइल फोन पर इस व्हाट्सएप नंबर पर क्लिक करके आपको दिखाता हूं। जैसे ही मैंने इस नंबर पर क्लिक किया, मैं इस नंबर से व्हाट्सएप चैटिंग कर पा रहा हूं। तो आपने देख लिया दोस्तों, ईमेल आईडी और व्हाट्सएप नंबर क्लिकेबल बन चुके हैं। अब मैं मोबाइल फोन आपके सामने से हटाकर आगे की वेबसाइट बनाना आपको सिखाता हूं। अब देखिए ये जो प्रीव्यू है इसको यहां से बंद कर देंगे। अब हम दोबारा से अपनी उस वेबसाइट पर आ गए जहां हम इसको बना रहे हैं। अब दोस्तों ये जो स्पेस बचा है राइट में, यहां हम कस्टमर का एड्रेस डाल देंगे। सबसे पहले हम टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट कर लेंगे। जब भी हम कोई नया सेक्शन बनाना चाहेंगे दोस्तों तो वो टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक कर कर बनेगा, ठीक है। मैंने ये क्लिक कर दिया। अब ये देखिए एक और सेक्शन बन गया, ठीक है। पहले हम यहाँ पर कस्टमर का एड्रेस टाइप कर देंगे और उसके बाद इस सेक्शन को यहाँ पर अलाइन कर देंगे। मैं आपको करके दिखा देता हूं जल्दी से। अब हमने ये जो टेक्स्ट लिखा है इसका हम फॉन्ट वगैरह और साइज चेंज करेंगे। देखिए जहां स्मॉल लिखा है, हम चाहे तो स्मॉल पे रख सकते हैं, हम चाहे तो नॉर्मल टेक्स्ट कर सकते हैं, ये बेस्ट रहेगा, ठीक है। यहां से हम इसके फॉन्ट वगैरह भी बदल सकते हैं, ओके। अब मैं इस एड्रेस की प्लेसमेंट यहां करूंगा, ठीक है। उसके लिए देखिए जहां ये अलाइनमेंट का बटन है, मैं यहां क्लिक करूंगा। इससे मैं इसको कहीं पर भी अलाइन कर सकता हूं। मैं इसको राइट में अलाइन करता हूं। देखिए राइट में अलाइन हो गया, ओके। अब मैं इसको उठाकर यहां से ऊपर ले आता हूं। अब दोस्तों हमारी इस वेबसाइट का फुटर भी बन चुका है, ठीक है। अब हम आगे के पेजेस डिजाइन करना सीखेंगे। देखिए जहां पेजेस लिखा है यहां क्लिक करेंगे। अब देखिए यहां दिख रहा है कि हमारी इस वेबसाइट का होम पेज बन चुका है, ठीक है। जितने भी पेजेस बनते जाएंगे यहाँ एक के नीचे एक दिखते चले जाएंगे दोस्तों, ठीक है। अभी पहला पेज हमारा बन गया, ओके। अब हम अगला पेज बना रहे हैं। देखिए नीचे जहां प्लस का साइन है यहां पर क्लिक करेंगे तो अब हम अगले पेज पर पहुंच गए। इस पेज का हमने नाम रखना है। अपनी इस वेबसाइट के सेकंड पेज का अब हम एक नाम रखेंगे। इसमें हम लिख देंगे अबाउट, यानी कि जो व्यक्ति अपना ये Resume Website हमसे बनवा रहा है पैसे देकर, उसके बारे में अब हम डिटेल्स डालेंगे सेकंड पेज पर, ठीक है। उसके बाद डन पर क्लिक कर देंगे। अब ये हमारा सेकंड पेज बनकर आ चुका है। हम चाहें तो इसका ये हेडर इमेज वगैरह बदल सकते हैं। अभी फिलहाल इस गूगल साइट के टूल ने हमें ऑटोमेटिकली सेकंड पेज वैसा ही बनाकर दे दिया है जैसा फर्स्ट पेज का हेडर है। सिर्फ ये नाम ऊपर से बदला है, वहां पर लिखा हुआ था इंट्रोडक्शन, यहाँ लिखा है अबाउट। ओके, हम चाहें तो इसको बदल भी सकते हैं। मैं आपको बदल के दिखा देता हूं। मैं यहाँ लिख देता हूं प्रोफाइल समरी। अब आप देखेंगे दोस्तों कि ये जो फुटर है ये भी साथ में आपको ऑटोमेटिकली मिलता है सेकंड पेज में भी, थर्ड पेज, फोर्थ पेज, ये क्योंकि ये तो हर एक पेज में डला ही होगा दोस्तों, ठीक है। क्योंकि आपने भी देखा होगा, आप किसी वेबसाइट पर अगर आप जाते हैं तो आप किसी भी पेज पर चले जाइए, वहां पर गेट इन टच की सारी डिटेल्स हर पेज पर दिखती हैं, ताकि आपको अगर वो वेबसाइट में लिखी हुई इंफॉर्मेशन अच्छी लगे, आप उस वेबसाइट में किसी व्यक्ति से कांटेक्ट करना चाहें तो आपको कहीं वेबसाइट पर इधर उधर ना जाना पड़े। आप सीधे नीचे आइए फुटर पे और आपको पूरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाती हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीजें आपको हर बार रेडीमेड मिलेंगी, बस इसके बीच में आपको इंफॉर्मेशन ऐड करते चले जाना, इतना ही आसान है दोस्तों। अब इस पेज में हम अपने कस्टमर की रिज्यूमे की जो प्रोफाइल समरी है वो ऐड करेंगे, ठीक है। अब देखिए वो हम ऐड करेंगे यहां पर जाकर जहां लिखा है टेक्स्ट बॉक्स, यहाँ क्लिक कर देंगे। दोस्तों जो क्लाइंट या कस्टमर आपसे ये Resume Website बनवा रहा है वो अपनी पूरी डिटेल्स आपको भेजेगा, अपनी प्रोफाइल समरी भी भेजेगा, अपना रिज्यूमे भी भेजेगा, ठीक है। आपने बस वहां से कुछ इंफॉर्मेशन कॉपी पेस्ट यहाँ कर देनी है, ठीक है। मैंने कुछ इंफॉर्मेशन पहले से कॉपी करके रखी हुई है आपको दिखाने के लिए, मैं यहाँ एक पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए मैंने कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पेस्ट कर दी। अब ये जो फॉन्ट वगैरह है इनको हम थोड़ा चेंज करेंगे, एनहेंस करेंगे, सुंदर बनाएंगे। वो कैसे होता है, ये ऊपर वाले जितने भी बटन हैं इनसे होता है। मैं आपको बना के दिखाता हूँ। सबसे पहले हम इस मैटर को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर हम इसको नॉर्मल टेक्स्ट ही रहने देंगे। यहाँ से हम इसके फॉन्ट बदल सकते हैं। यहाँ से हम फॉन्ट का साइज बदल लेते हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, चाहे तो थोड़ा सा और भी बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, अच्छा लगेगा। यहाँ से हम चाहे तो इसको बोल्ड भी कर सकते हैं, ज्यादा अच्छा लग रहा है, इटैलिक भी कर सकते हैं, ओके। और उसके बाद यहाँ से हम इन फॉन्ट्स के कलर को बदल सकते हैं। देखिए मैं रेड कर देता हूँ फिलहाल, ठीक है। और यहाँ से हम इसको अलाइन भी कर सकते हैं, देखिए देखिए इस तरह से हो गया, ठीक है। और ये जो हमारा सेक्शन है इसका जो बैकग्राउंड है वो हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं, मैंने आपको जैसे पहले पेज में करके दिखाया था, ओके फाइन। अब हम इसमें थोड़ी सी और इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं, वो नीचे करेंगे। अब हम दोबारा टेक्स्ट बॉक्स पर जाएंगे और एक और सेक्शन यहाँ ऐड कर लेंगे। ये इंफॉर्मेशन जो हम यहाँ डालने वाले हैं ये भी हम एज्यूम करके चल रहे हैं कि क्लाइंट या कस्टमर ही आपको देगा अपने रिज्यूमे में डाल के। मैंने कुछ इंफॉर्मेशन कहीं से कॉपी करके रखी हुई है, मैं अब यहाँ पर पेस्ट करके दिखा देता हूँ। अब ये जो मैटर है इसे भी हम थोड़ा सा एडिट कर सकते हैं इस पूरे सेक्शन से, ठीक है। यहाँ से हम इसका टेक्स्ट छोटा बड़ा कर सकते हैं, हेडिंग पे ला सकते हैं, बहुत बड़ा हो गया देखिए। चाहे तो हम इसको नॉर्मल टेक्स्ट पर ही रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
यहाँ से हम इसके फॉन्ट बदल सकते हैं, ठीक है। मैंने एक फॉन्ट चेंज कर दिया इसका। यहाँ से हम इसका साइज बदल सकते हैं, आपको पता ही है अब तो, ठीक है। यहाँ से हम इसको बोल्ड कर सकते हैं, यहाँ से हम इसका कलर बदल सकते हैं, रेड कर दिया, ओके। और यहाँ से हम इसको अलाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने देखिए अलाइन कर दिया। और अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूं तो देखिए ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर ये बुलेट्स या डॉट्स बन के आ जाती हैं, ठीक है। तो ये इससे आप एनहेंस कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से इसको डिलीट कर सकते हैं, दोबारा पेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये अब हमारा प्रोफाइल समरी वाला भी पेज बन चुका है, सेकंड पेज, ठीक है। अब इस सेकंड पेज का भी प्रीव्यू देख लेते हैं। तो दोस्तों इस वेबसाइट का ये सेकंड पेज मोबाइल मोड पे ही खुला है, आप देख सकते हैं, ठीक है। देखने में ठीक लग रहा है। आप इसको इससे ज्यादा बेटर बना पाएंगे दोस्तों, क्योंकि मैंने तो ये जल्दी जल्दी सिर्फ आपको तरीका सिखाने के लिए बनाया है। आप समय लगाकर बनाएंगे तो इससे 10 गुना बेहतर बना पाएंगे, ठीक है। अब हम यहां से इसको बंद कर देंगे। अब दोस्तों हमारी इस वेबसाइट में दो पेजेस बन चुके हैं, ठीक है। अब हम और पेजेस ऐड करेंगे। पेजेस पर जाएंगे, ऐड बटन पर क्लिक कर देंगे। अब इसका भी एक नाम डाल देंगे, यहां हम लिख देंगे एजुकेशन और उसके बाद डन पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए यहाँ एजुकेशन लिखा हुआ ऑटोमेटिकली आ गया। अब ये जो इसकी हेडर इमेज है ये हम बदलेंगे दोस्तों, ठीक है। जहां पर चेंज इमेज लिखा है यहां पर क्लिक करेंगे, सेलेक्ट इमेज पर क्लिक करेंगे, सर्च पर जाएंगे और यहां टाइप करेंगे एजुकेशन। ये हमने एक इमेज सेलेक्ट कर ली, यहां पर सेलेक्ट पर क्लिक कर दिया। अब दोस्तों ये जो कस्टमर की हम Resume Website बना रहे हैं, इसमें हम उसके रिज्यूमे या बायोडाटा का एजुकेशन से रिलेटेड डिटेल्स डालेंगे, ठीक है। वो हमने यहाँ डाल देनी है और वो हमें कस्टमर ही प्रोवाइड करेगा दोस्तों। अब वो इंफॉर्मेशन कैसे डालनी है, सिर्फ कॉपी पेस्ट करनी है आपने। कस्टमर ने जो अपना रिज्यूमे दिया है उसमें जो एजुकेशन वाला हिस्सा है उसको सिर्फ कॉपी कर लेना है और यहाँ पेस्ट कर देना है। मैंने कुछ इंफॉर्मेशन पहले से कॉपी करके रखी हुई, मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ। अब देखिए जहां लिखा है इंसर्ट, मैं यहाँ क्लिक करूंगा। अब देखिए जहां टेक्स्ट बॉक्स है यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर ये जो बॉक्स नया खुला है, मैं यहाँ पर जो कस्टमर की एजुकेशन डिटेल्स है मैं पेस्ट कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पर हमने पहले से एक सेक्शन बनाकर आपको दे दिया है। यहाँ पर सबसे ऊपर एजुकेशन लिखा है, यहाँ उसकी डिग्री डाल दीजिए। जब उसने ये डिग्री ली है तो ये डेट आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर उसके स्कूल या कॉलेज की इंफॉर्मेशन आ जाएगी। इसी तरह से आप और भी डिटेल्स यहाँ पर नीचे तक डाल सकते हैं। तो हमारी इस Resume Website का थर्ड पेज भी बन गया है। अब हम फोर्थ पेज पर जाएंगे, उसके लिए दोबारा से पेजेस पर क्लिक कर देंगे और ये जहां पर प्लस का साइन है यहाँ क्लिक कर देंगे और इसका नाम रख देंगे वर्क हिस्ट्री। यानी जो कस्टमर है उसने जहां जहां पर एक्सपीरियंस गेन किया अपने जॉब के दौरान, वो इंफॉर्मेशन हम इस चौथे पेज में अब डालेंगे। अब यहाँ डन पर क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ वर्क हिस्ट्री पहले से लिखा हुआ आ गया। अब ये जो बैकग्राउंड है ये एजुकेशन का है तो इसे हम चेंज कर देंगे। जहां चेंज इमेज लिखा है यहाँ क्लिक करेंगे, सेलेक्ट इमेज पर जाएंगे, सर्च पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे वर्क। तो वर्क से रिलेटेड google के ऊपर जितनी भी इमेजेस हैं हमें दिख जाएंगी दोस्तों, ठीक है। इसमें से एक इमेज मैंने चूज कर ली, सेलेक्ट पर क्लिक कर दिया। अब ये हमारे इस हेडर के ऊपर आ गई, देखिए ये सुंदर लग रहा है, ठीक है। यहाँ वर्क हिस्ट्री लिखा हुआ आ गया, ठीक है। अब हम इस सेक्शन में जो ये खाली है यहाँ पर अपने कस्टमर के रिज्यूमे में से उसका जो एक्सपीरियंस है जॉब का वो यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देंगे। अब हम दोबारा से यहाँ आएंगे, जहां लिखा है इंसर्ट, यहाँ क्लिक करेंगे और जहां टेक्स्ट बॉक्स लिखा है यहाँ क्लिक कर देंगे। अब देखिए टेक्स्ट बॉक्स खुल गया, यहाँ पर मैं इंफॉर्मेशन पेस्ट कर दूंगा, ये आ गई देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इंफॉर्मेशन क्लाइंट के रिज्यूमे में से ही मिलेगी, आपने सिर्फ कॉपी पेस्ट कर देनी है। ओके, बस इसी तरह से आप पेज ऐड करते हुए चले जाएंगे। पहले एक दो पेजेस बनाने में थोड़ा सा समय लगेगा, उसके बाद तो बस कॉपी पेस्ट करते चले जाइए क्लाइंट की रिज्यूमे में से डिटेल्स निकाल निकाल कर। अब हम एक और पेज ऐड कर देते हैं कि ये जो क्लाइंट है हमारा, अगर इसने कोई प्रोजेक्ट पूरे करे हुए हैं अभी तक, क्योंकि हम ये एज्यूम करके चल रहे हैं कि हम एक ग्राफिक डिजाइनर का रिज्यूमे बना रहे हैं, लेट्स से आप किसी टीचर का रिज्यूमे बना रहे हैं, तो वो आपको अपने कुछ प्रोजेक्ट्स की डिटेल्स दे सकता है, ठीक है। तो वो आपने कैसे ऐड करनी है वो मैं अब आपको दिखाता हूं। देखिए जहां लिखा है पेजेस, यहां पर आ जाएंगे। अब हम एक और पेज ऐड कर रहे हैं। देखिए हम चार पेज बना चुके हैं, अब हम पांचवा पेज यहां से ऐड करेंगे जहां प्लस का साइन है, यहां पर इसका नाम रख देंगे प्रोजेक्ट्स, ठीक है। डन पर क्लिक कर देंगे। अब इसकी जो हेडर इमेज है वो हम बदलेंगे, यहां से सिलेक्ट इमेज पर जाएंगे, सर्च पर क्लिक करेंगे और यहां पर डाल देंगे प्रोजेक्ट्स। बहुत ही आसान है दोस्तों, बस हमने यहाँ पर कुछ भी इंफॉर्मेशन डाल देनी है और उससे रिलेटेड इमेजेस google हमें खुद ब खुद यहाँ पर दिखा देगा। उसमें से कोई एक इमेज जो आपको लगता हो इस पर्टिकुलर क्लाइंट के रिज्यूमे से मैच करती होगी या उसके प्रोजेक्ट से मैच करती होगी, वो आपने यहाँ से पिक कर लेनी है। उसके बाद सेलेक्ट पर क्लिक किया और देखिए ये प्रोजेक्ट पीछे आ गया, ठीक है। अब ये जो प्रोजेक्ट की डिटेल्स हैं ये भी आपको कस्टमर ही देगा दोस्तों, ठीक है। अगर वो नहीं देता है, वो कहता भी मेरे पास तो कोई प्रोजेक्ट है नहीं, तो आप ये पेज मत ऐड कीजिए, ठीक है। ये तो मैं सिर्फ आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि अगर बाई चांस क्लाइंट बोल ही देता है कि भैया मेरे प्रोजेक्ट्स भी हैं कुछ, वो भी मैं अपनी वेबसाइट पर दिखाना चाहता हूं, तो वो आप फिर परेशान हो जाएंगे कि कैसे डालना है, तो मैं आपको इसलिए वो डाल के दिखा रहा हूं। अब दोबारा से जहां इंसर्ट है यहाँ क्लिक कर देंगे। नीचे देखिए जो लेआउट्स का सेक्शन है वहां पर आप देखेंगे कि बहुत अलग-अलग तरह से हम लेआउट डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल मैंने ये वाला लेआउट चूज कर लिया। अब हम एज्यूम करके चल रहे हैं कि हमारा जो क्लाइंट है जिसके लिए हम ये Resume Website बना रहे हैं, उसने अपने प्रोजेक्ट से रिलेटेड कुछ डिटेल्स हमें दी हैं, ठीक है। अब वो तीन डिटेल्स हम यहाँ डालेंगे, वो कोई फोटोज हो सकती हैं, वो कोई इमेजेस हो सकती हैं, वो कोई वीडियो भी हो सकता है दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको ये तीन अलग-अलग प्रोजेक्ट डिटेल्स यहाँ पर डालकर दिखा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ ऊपर डालता हूँ, प्लस पे क्लिक करूंगा, अपलोड पर क्लिक करूंगा। अब मैंने ये एक इमेज यहां से सिलेक्ट कर ली, ये देखिए यहां पर आ गई, ठीक है। अब मैंने यहां से दूसरी सिलेक्ट कर ली, ये दूसरी यहां पर आ गई। यहां पर मैं एक वीडियो डाल देता हूं, यहां पे प्लस पर क्लिक करूंगा। ये दोस्तों ड्राइव से ही जाएगा। ये मैं आपको बार-बार इसलिए बता रहा हूं क्योंकि वीडियो अगर आपको अपलोड करना है इस वेबसाइट के ऊपर जो आप बना रहे हैं google के इस टूल या औजार के जरिए, तो वो ड्राइव के जरिए ही होगा, ठीक है दोस्तों। मैं अब ड्राइव पर क्लिक कर देता हूं। अब देखिए ये google ड्राइव खुल गई। ये google ड्राइव दोस्तों उस जीमेल आईडी की खुली है जिस जीमेल आईडी का इस्तेमाल करके फिलहाल हम ये वेबसाइट बना रहे हैं, ठीक है। अब ये वाला एक वीडियो है, मैं यहां पर आपको अपलोड करके दिखा देता हूं। यहां इंसर्ट पर क्लिक करेंगे, तो देखिए ये आ गया। अब आप दोस्तों देखेंगे ये एक वीडियो है, ठीक है। जब भी आप कोई भी वीडियो डालेंगे अपनी इस Resume Website में तो आपको google ड्राइव में जाकर वही सेटिंग करनी पड़ेगी उस वीडियो की जो मैंने थोड़ी देर पहले आपको दिखाई थी, ठीक है। आपको याद होगा, नहीं तो आप रिवाइंड करके देख लीजिए। अगर आप google ड्राइव में वो सेटिंग नहीं करेंगे इस जीमेल आईडी की तो ये वीडियो नहीं चलेगी जब ये कोई भी व्यक्ति खोलकर देखेगा, ठीक है। तो वो जरूरी है दोस्तों। अब मैं जल्दी से वो सेटिंग आपको करके दोबारा से दिखा देता हूं। अभी मैं आपको ये चलाकर भी दिखाऊंगा प्रीव्यू में जाके, ठीक है। हम चाहें तो अब इसके नीचे इसी तरह से टेक्स्ट बॉक्स पे जाकर एक सेक्शन बनाकर इनसे रिलेटेड डिटेल्स भी ऐड कर सकते हैं। वो मैं आपको सिखा चुका हूं कैसे करना है। तो आप चाहें तो अलग-अलग प्रोजेक्ट्स की डिटेल्स इसके नीचे भी डाल सकते हैं और यहाँ नीचे एक सेक्शन बनाकर वहां पर भी डाल सकते हैं। ये जो सेक्शन है आप कितना भी लंबा कर सकते हैं, ठीक है, इसकी कोई लिमिट नहीं है दोस्तों, ठीक है। ये फुटर अपने आप नीचे चलता चला जाएगा। यहाँ पर आप जितनी मर्जी डिटेल्स ऐसी डाल सकते हैं। और इसी तरह से ये हमारा पांचवा पेज बन गया। इसी तरह से आप चाहें तो 50 पेज की वेबसाइट बना सकते हैं free में google के इस टूल के जरिए, ठीक है। आपकी जेब से एक पैसा भी खर्च नहीं होता है, आप ये बनाकर क्लाइंट को दे देंगे और उससे पैसे ले लेंगे। अब दोस्तों हम इस वेबसाइट को पहले पब्लिश करेंगे, ठीक है, और देखेंगे कि ये देखने में कैसी लगती है, ओके। उसके बाद मैं आपको ये दिखाऊंगा और सिखाऊंगा कि आपको Resume Website बनाने का काम कैसे पकड़ना है और कहां से पकड़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको पब्लिश करेंगे। पब्लिश करने से पहले सबसे पहले हम होम पेज पर जाएंगे दोस्तों, ठीक है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर अलग-अलग पेजेस ऊपर भी दिख रहे हैं, ठीक है। होम पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए सबसे ऊपर जहां पब्लिश का बटन है यहाँ क्लिक कर देंगे तो दोस्तों ये जो एरो आपको दिख रहा है ये हमारी वेबसाइट है, ये हमारी वेबसाइट का एड्रेस बना है, यही आपने क्लाइंट को दे देनी है, ठीक है। और क्लाइंट इसी अपने वेबसाइट के एड्रेस को आगे किसी को भी भेज सकता है, चाहे वो व्हाट्सएप करे, ईमेल करे, ट्विटर से भेजे, एसएमएस करे। हम चाहें तो ये वाला जो हिस्सा है इसको बदल सकते हैं, यहां से एडिट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए उसके नीचे लिखा है कस्टम यूआरएल, ये आपने नहीं लेना दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ये जो सेटिंग्स है इनको ऐसे ही छोड़ देंगे और सीधा पब्लिश पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए नीचे लिखा हुआ आ गया your site has been successfully published. अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि ये हमारी साइट जब पब्लिश हो जाती है तो दिखती कैसे है। पहले इस वेबसाइट का लिंक हमें कहां से मिलेगा मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए ये जो लिंक वाला बटन है, ठीक है, यहां पर क्लिक कर देंगे तो देखिए ये हमारा लिंक है, ये जो हमने वेबसाइट बनाई है ये उसका लिंक है, ठीक है। यहां से लिंक कॉपी कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करके भी कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहां से कॉपी कर लिया। मैं एक अब नया टैब खोल लेता हूं और यहां पर इसको पेस्ट करके एंटर कर देता हूं। तो देखिए ये हमारी वेबसाइट खुल गई दोस्तों, ठीक है। अब देखिए ये बिल्कुल प्रोफेशनल वेबसाइट लग रही है, मैंने कुछ ही मिनटों में बनाई है। आप जब समय लगाकर बनाएंगे अपने क्लाइंट के लिए जिससे आपने पैसे लिए हैं तो इससे 100 गुना बेहतर बना पाएंगे दोस्तों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये अलग-अलग बटन है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आप उस पेज पर पहुंच जाते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर 20 पेजेस की वेबसाइट बना सकते हैं दोस्तों और सारी free में बनती है। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूं कि मोबाइल फोन में हमारी ये नई बनी Resume Website कैसी दिखेगी।
ठीक है। अब दोस्तों आप Resume Website बनाना तो सीख चुके, अब मुद्दे की बात यह है कि Resume Website बनवाने वाले कस्टमर्स या क्लाइंट आपको कैसे मिलेंगे। तो चलिए अब मैं आपको वो दिखाता हूं और वो मैं आपको दिखाऊंगा अपने मोबाइल फोन पर। तो दोस्तों ये है मेरे मोबाइल फोन का स्क्रीन। यहां पर आपको फेसबुक का आइकन दिख रहा है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। आपका फेसबुक अकाउंट होगा ही दोस्तों, अगर नहीं है तो बना लीजिएगा, free में बनता है दो मिनट में, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि आप फेसबुक के ऊपर Resume Website बनाने का काम कैसे पकड़ेंगे। आप देखेंगे सबसे ऊपर फेसबुक में यहां पर जहां एरो का निशान मैं आपको दिखा रहा हूं, ये फेसबुक का मार्केट प्लेस है। यहीं से हम Resume Website बनाने का काम पकड़ने जा रहे हैं, ठीक है। जिनके फेसबुक अकाउंट में ये वाला आइकन नहीं दिखता है, मैं दिखा देता हूं वो कहां दिखेगा। जहां ये तीन आपको पैरेलल लाइंस दिख रही हैं, मैं यहां क्लिक करूंगा, आप देखेंगे ये यहां पर मार्केट प्लेस दिख रहा है। ओके, अब हम इसको यहां से ओपन कर लेते हैं इस पर क्लिक करके। अब सबसे ऊपर जहां सेल का बटन है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए ये एक विंडो खुल गई, यहां लिखा है क्रिएट न्यू लिस्टिंग, ठीक है। इसमें सबसे नीचे देखेंगे जहां लिखा है जॉब्स, यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए सबसे ऊपर जहां लिखा है पोस्टेड बाय, नीचे मेरा नाम लिखा है, यहां आपका नाम दिखेगा ऑब्वियसली, क्योंकि ये फेसबुक अकाउंट आपके नाम से होगा। उसके नीचे देखिए लिखा है जॉब टाइटल, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, मैं पिछले पच्चीस तीस सालों से एक एचआर रिक्रूटर हूं। मैं ये समझता हूं कि ज्यादातर लोग जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अपने लिए जॉब ढूंढते हैं वो फ्रेशर्स होते हैं, ठीक है। अगर आप किसी तरह से उन तक पहुंच जाएं, उन्हें टारगेट करें, तो उन्हें आप ये ऑफर कर सकते हैं कि आप उनके लिए एक Resume Website बनाकर देंगे सिर्फ पांच सौ रुपए में, ठीक है। और इस Resume Website के जरिए वो फ्रेशर कैंडिडेट अपने लिए बेहतर नौकरी ढूंढ पाएगा। और जब वो फ्रेशर कैंडिडेट अपना ये Resume Website किसी भी कंपनी में भेजेगा तो उस कंपनी का जो एचआर डिपार्टमेंट होगा उन्हें ये लगेगा यार ये कैंडिडेट बहुत ही ज्यादा एंटरप्राइजिंग है, बहुत ही ज्यादा अलग तरीके से सोचता है, आउट ऑफ बॉक्स सोचता है, इसने अपने रिज्यूमे की एक वेबसाइट बना रखी है, ठीक है। तो बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। तो दोस्तों आपको ज्यादा से ज्यादा जो कस्टमर मिलेंगे जो आपसे Resume Websites बनवाना चाहेंगे वो होंगे फ्रेशर कैंडिडेट्स, ठीक है। तो अभी फिलहाल जॉब टाइटल में हम लिख देंगे फ्रेशर कैंडिडेट्स रिक्वायर्ड। उसके बाद कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। अब नीचे आएंगे तो लिखा है बिजनेस नेम, यानी आपने अपनी किसी कंपनी का नाम डाल देना। आप कोई भी नाम सोच सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आपको ना तो उस कंपनी का कहीं रजिस्ट्रेशन करवाना है, ना आपने उसके कोई विजिटिंग कार्ड छपवाने हैं या ऑफिस खोलना है, ठीक है। कोई भी नाम सोचकर यहां रख दीजिए। फिलहाल मैंने नाम रख दिया जिंदल इंटरनेशनल। उसके बाद नीचे आएंगे दोस्तों, अब देखिए नीचे लिखा है जॉब डिस्क्रिप्शन। यहां आपने कुछ ऐसा लिखना है कि जिससे कोई भी फ्रेशर कैंडिडेट तुरंत आपसे एक Resume Website बनाने में इंटरेस्टेड हो जाए, ठीक है। मैं यहां कुछ लिख देता हूं। अब देखिए मैंने जॉब डिस्क्रिप्शन में कुछ लिख दिया है। मैंने लिखा we can create a very good resume website for you, यानी हम एक फ्रेशर कैंडिडेट को कह रहे हैं भैया हम आपके लिए बहुत बढ़िया सी एक Resume Website बनाएंगे सिर्फ पांच सौ रुपए में। उसके लिए अलग से कोई डोमेन नेम भी नहीं लेना पड़ेगा, आपको ना ये हर साल रिन्यू करनी पड़ेगी, लाइफ लॉन्ग वैलिडिटी है। आप अपनी इस Resume Website को जितनी मर्जी बार एडिट कर सकते हैं, इसमें चेंजेस कर सकते हैं। आपका अपनी इस Resume Website के ऊपर पूरा कंट्रोल रहेगा और इस तरह से आप अपने प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयर्स को इंप्रेस भी कर पाएंगे। आप ऐसा ही कुछ अपने भी फेसबुक के ऊपर इस मार्केट प्लेस के विज्ञापन में डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि जो भी कैंडिडेट्स आपके इस विज्ञापन को देखेंगे वो कैसे आपसे कांटेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ लिखा हुआ है मैसेंजर, ठीक है। यहाँ पर और भी ऑप्शंस हैं काफी सारे, मैं खोल के दिखा देता हूँ। ईमेल भी है, वेबसाइट लिंक भी है, ठीक है। अभी फिलहाल इसको आप मैसेंजर ही रहने दीजिएगा, चाहे तो ईमेल पर भी जाकर अपना ईमेल आईडी डाल देंगे तो वहां पर भी आपके पास इंक्वायरीज आ जाएंगी। उसके बाद नीचे लिखा है सैलरी टाइप, ठीक है। यहाँ पर आप कर दीजिएगा वन टाइम, क्योंकि बेसिकली आप यहाँ पर उन फ्रेशर कैंडिडेट्स को टारगेट कर रहे हैं जो फेसबुक के मार्केट प्लेस पर अपने लिए नौकरियां ढूंढने आए हैं। एक तरह से आप उनकी मदद कर रहे हैं नौकरी पाने में, ठीक है। उसके लिए आप उनसे एक वन टाइम फीस चार्ज करने वाले हैं, वो आपने ऊपर लिख दी, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे। अब दोस्तों हम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन में पहुंच चुके हैं और वो है लोकेशन, ठीक है। ये बहुत ही जरूरी है, इसका इस्तेमाल करके आप बहुत ज्यादा अच्छा पैसा कमा सकते हैं दोस्तों। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ये विज्ञापन डालने से पहले, सबसे पहले मैं आपको विज्ञापन डाल के दिखा रहा हूं भारत के कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। तो अभी फिलहाल हम जो लोकेशन है वो भारत की कोई रख लेंगे, ठीक है। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से लोकेशन बदलकर आप यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया किसी भी मुल्क या देश के कैंडिडेट्स को ये ऑफर कर सकते हैं कि आप उसके लिए एक Resume Website बना देंगे। आप चिंता मत कीजिए दोस्तों कि आप एक विदेशी के लिए Resume Website कैसे बना देंगे। देखिए आपने कुछ लिखना नहीं है, रिज्यूमे या बायोडाटा तो कैंडिडेट ने चाहे वो अमेरिका में हो या जापान में हो अपनी तरफ से उसने भेजना है। आपने तो सिर्फ उसमें जो लिखा है उसे इस Resume Website में जैसा मैंने अभी तक आपको सिखाया है सेट कर देना है बस, ठीक है। तो आप पूरी दुनिया से Resume Website का बिजनेस पकड़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है। पहले मैं आपको इंडिया का करके दिखा देता हूं। देखिए लोकेशन पर जाऊंगा, अब देखिए यहां पर एक मैप खुल गया है, ये आपकी प्रेजेंट लोकेशन दिखाएगा जहां पर आप होंगे ऑटोमेटिकली, ओके। इस लोकेशन को आप बदल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और जिस लोकेशन के कैंडिडेट्स आपको चाहिए आप वो लोकेशन पर कैसे पहुंचेंगे मैं आपको दिखाता हूं। देखिए सबसे ऊपर जहां लिखा है सेट पिन लोकेशन, मैं यहां पर अपनी उंगली एक बार रख दूंगा, ठीक है। अब वो लोकेशन वाला जो पिन था वो यहां पर एक ब्लू पिन बनकर आ गया है। ये लोकेशन वो दिखा रहा है जो मेरी प्रेजेंट लोकेशन है, ठीक है। मैं इसको बदल सकता हूं दोस्तों, ठीक है। मैंने करना क्या है, मुझे अपनी फिंगर्स का इस्तेमाल कर कर मैप को इस तरह से ड्रैग करना है कि ये पूरे इंडिया को दिखाने लग जाएगा। आप देखिएगा थोड़ी देर में, ये देखिए, देखिए पूरा इंडिया आ गया, इवन कुछ आसपास के मुल्क भी दिख रहे हैं, ठीक है। अब लेट से मैं रहता हूं पटना में। अब मुझे उन कैंडिडेट्स के Resume Websites बनानी है जो पुणे में रहते हैं या हैदराबाद में रहते हैं, या जयपुर में रहते हैं या दिल्ली में रहते हैं, ठीक है। तो मैं इस पिन को वहां ले जाऊंगा। आप देखेंगे मैं पुणे में ले आया, ठीक है। और जैसे मैं डन करूंगा तो ये मेरा विज्ञापन पुणे में दिखाई देगा दोस्तों। आप समझ गए? ओके, तो मैंने ये डन कर दिया और उसके बाद मैं कंफर्म पर क्लिक कर देता हूं, तो हमारी ये लोकेशन अब कंफर्म हो गई, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं कि ये जो लोकेशन है हम दुनिया के किसी भी हिस्से की रख सकते हैं। लेट्स से आप Resume Websites बनाना चाहते हैं उन कैंडिडेट्स की जो अमेरिका में रहते हैं या जो इंग्लैंड में रहते हैं, जापान में रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं। आप ये मत सोचिएगा कि आप यहाँ भारत में किसी गांव कस्बे में बैठकर अमेरिकन्स और इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के कैंडिडेट्स की वेबसाइट कैसे बना लेंगे। जी आप बना लेंगे, क्योंकि अपना रिज्यूमे या रिज्यूमे की पूरी डिटेल्स तो वही आपको देंगे, ठीक है। वो तो आपने लिखना नहीं है ना, आपने तो सिर्फ Resume Website बनानी है उसी तरह से जैसे मैंने आपको दिखाई है, और वो जो भी आपको अपना रिज्यूमे भेजेंगे वहां से कॉपी पेस्ट करके अपनी Resume Website में डालते जाना है। वो मैं आपको सिखा चुका हूं, आप सीख चुके हैं, ठीक है। तो आप बिल्कुल मत घबराइए, दुनिया के किसी भी मुल्क में आप इस विज्ञापन को दिखा सकते हैं। थोड़ा सा आपको बदलाव करना होगा। सबसे ऊपर जॉब डिस्क्रिप्शन में जहां Rupees लिखा है पांच सौ रुपया, यहां पर आपको इसकी जगह डॉलर्स लिखने होंगे। Five dollars, ten dollar, three dollar, वो जो भी अमाउंट आप चार्ज करना चाहें, कम अमाउंट चार्ज करेंगे अच्छा रहेगा, आपको काम मिलने में आसानी रहेगी। फेसबुक के ऊपर अगर कोई भी फ्रेशर कैंडिडेट अमेरिका में है और वो आपका ये विज्ञापन देख लेता है तो दो चार पांच दस डॉलर देने में उसे दिक्कत नहीं होगी दोस्तों, ठीक है। तो अब इंडिया के अलावा दूसरी लोकेशंस कैसे डालनी है, दूसरे मुल्कों में जो कैंडिडेट्स हैं उनको कैसे टारगेट करना है, उनसे काम Resume Website बनाने का कैसे पकड़ना है, चलिए अब ये दिखाता हूं। सिर्फ ये लोकेशन का ही गेम है दोस्तों, जहां लोकेशन लिखा है मैं यहां दोबारा क्लिक कर दूंगा और जो ये लोकेशन आ गई इसको मैं यहां से डिलीट कर दूंगा, ठीक है। अब दोबारा से जहां लिखा है सेट पिन लोकेशन, मैं इस पर क्लिक करूंगा। अब दोस्तों मैं दोबारा से अपनी फिंगर्स के जरिए इस मैप को इस तरह से कॉन्ट्रैक्ट करूंगा कि ये पूरे वर्ल्ड का मैप मुझे दिखने लग जाएगा। इसमें समय लगेगा दोस्तों, आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है उसके हिसाब से, ठीक है। आपको थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा। अब देखिए धीरे धीरे करके हो रहा है। अब आप देखेंगे दोस्तों मैं इसको भारत से दूर लेता जा रहा हूं। ये जो ब्लू कलर का डॉट है इसको मुझे उस लोकेशन पर ले जाना है वर्ल्ड मैप में जिस कंट्री के कैंडिडेट्स को मैं ये Resume Website बनाकर बेचना चाहता हूं, ठीक है। तो लेट से मैं इसको यहां लेकर आ गया। अब देखिए मैं इसको ले आया अमेरिका में, ठीक है। अब मैं इस मैप को ड्रैग करके इस तरह से करूंगा कि मैं किसी अमेरिका की सिटी तक पहुंचता हूं या किसी लोकेशन पर पहुंचता हूं। लेट से मैं शिकागो में पहुंच गया, ठीक है। मुझे लगता है कि मुझे शिकागो के कैंडिडेट्स को पकड़ना है, उनको मैं Resume Website बनाकर देना चाहता हूं, ठीक है। और उसके बाद डन पर क्लिक कर देना है। अब आप देखेंगे दोस्तों मेरा ये जो लोकेशन का आइकन है वो शिकागो यूएसए में बन गया। अब मैं जो ये फेसबुक मार्केट प्लेस में अपना विज्ञापन डाल रहा हूं ये शिकागो यूएसए में दिखेगा, ठीक है। बस आपने उसके डिस्क्रिप्शन में चेंजेस कर देने हैं जहाँ Rupees लिखा है वहाँ डॉलर्स कर देने हैं, ठीक है। अगर आप किसी और मुल्क से Resume Website बनाने का काम पकड़ना चाहते हैं तो आपने उस मुल्क की लोकेशन ले लेनी है और वहाँ की करेंसी में पैसे लिख देने हैं कि भाई इतने पैसे आप लेते हैं Resume Website बनाने के, ठीक है। अब ऊपर से मैं फिलहाल शिकागो वाली लोकेशन को कंफर्म कर दूँगा। अब आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ लोकेशन चेंज हो गई। अब देखिए यहाँ पर हमने एक फोटो लगा देनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि जो दिखता है वही बिकता है। अगर आप फेसबुक के ऊपर अपना एक विज्ञापन डाल रहे हैं वो लोग पकड़ने के लिए जो आपसे Resume Website बनवाएँगे, तो वो आपका विज्ञापन इतने हजारों विज्ञापनों में से कैसे ढूंढेंगे और उस पर क्लिक करके इसके अंदर देखेंगे, ठीक है। तो फोटो बढ़िया सी कोई बनाकर डाल दीजिएगा। मैंने अभी फिलहाल एक इमेज बनाकर रखी हुई है, वो मैं यहां पर अपलोड कर दूँगा। अब हम यहां पर ऐड फोटोज पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद अपलोड फोटो पे क्लिक कर देंगे। यहां पर एक इमेज मैंने सेव करके रखी हुई है, ठीक है। मैंने इस पर क्लिक किया और डन पर क्लिक कर दिया। तो देखिए ये इमेज यहां पर आ गई, ठीक है। ये बहुत जरूरी है। मैंने जैसा आपको पहले कहा कि जो दिखता है वही बिकता है। तो फेसबुक के मार्केट प्लेस में जो सैकड़ों हजारों लाखों विज्ञापन होंगे उसमें से आपका विज्ञापन तभी उभर कर आएगा अगर आप उसमें कोई फोटो लगाएँगे। हाँ, आपने ध्यान ये रखना है कि अगर भारत के बाहर आप कोई क्लाइंट पकड़ रहे हैं तो उसमें हिंदी में कुछ ना लिखें, सिर्फ अंग्रेजी में ही लिखें जो एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है, ठीक है। उसके बाद पोस्ट पर क्लिक कर देंगे तो ये जॉब पोस्ट हो चुका है, देख सकते हैं आप, ठीक है। अब मैं डन पर क्लिक कर दूँगा तो देखेंगे दोस्तों ये इस तरह से हमारा विज्ञापन डल चुका है। ऊपर एक फोटो जो हमने लगाई थी, ठीक है, नीचे टाइटल लिखा है, उसके नीचे आपका नाम आएगा क्योंकि आप अपने अकाउंट से ये विज्ञापन डालेंगे, ठीक है। नीचे आप इस विज्ञापन को एडिट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, क्लोज भी कर सकते हैं, ठीक है। नीचे उसकी डिटेल्स हैं, ठीक है, और उसके बाद देखिए लोकेशन भी है। लोकेशन हमने यूएसए की डाली थी, ओके। तो ये इस तरीके से होगा। तो ऐसा ही विज्ञापन आप भी बनाकर डालेंगे तो आपको काम जरूर मिलेगा दोस्तों। इसके अलावा अपने इस विज्ञापन को आप फेसबुक पर ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए फेसबुक में बहुत सारे ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं जो जॉब्स से रिलेटेड ही होते हैं। हजारों ग्रुप्स हैं और एक एक ग्रुप में हजारों लाखों मेंबर्स होते हैं। आप उनको ज्वाइन कर लीजिए और अपने इस विज्ञापन को वहाँ उन ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए, ठीक है, जहाँ ये शेयर का बटन है इसके जरिए। इससे आपका ये विज्ञापन ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचेगा और आपको ज्यादा से ज्यादा काम मिलेगा। हो सकता है इतना ज्यादा काम मिले आप हैंडल भी ना कर पाए। अब मैं आपको दूसरा तरीका दिखाता हूँ जिससे आप Resume Website बनाने का काम पकड़ सकते हैं। वो भी मैं आपको मोबाइल फोन पर ही दिखाऊँगा। वो भी एक मोबाइल ऐप है, चलिए मैं उस पर लेकर चलता हूँ। वो भी 100% free है। ये है दोस्तों OLX India, 100% free mobile app है। इस मोबाइल ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है, आप क्लिक करेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। 100% free है जैसा आपको बताया। अगर आपको इस ऐप को इंस्टॉल करने में थोड़ी सी इशू आए तो मैंने इस ऐप को कैसे इंस्टॉल करना है इसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो बनाकर YouTube पर डाल रखा है। उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगा, आप जाकर देख लीजिएगा, हालाँकि बहुत आसान है। अब मैं इस OLX आइकन पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए नीचे जहां सेल का बटन है मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए ये एक विंडो खुल गई जहां लिखा है मोर कैटेगरीज, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। उसके बाद जहां लिखा है जॉब्स, मैं यहां क्लिक कर दूंगा। अब आप देखिएगा दोस्तों यहां पर बहुत सारी कैटेगरीज हैं। बेसिकली हम कोई जॉब ऑफर तो कर नहीं रहे हैं किसी को, हम यहां पर काम पकड़ने आए हैं Resume Website बनाने का, ठीक है। तो मैं अदर जॉब्स पर जाकर क्लिक कर दूंगा। मैं आपकी जानकारी के लिए दोस्तों बता दूं, OLX मोबाइल ऐप के ऊपर आप तीन महीने में दो विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट्स डाल सकते हैं, 100% free ऑफ cost हैं, ठीक है। अगर आप दो से ज्यादा विज्ञापन डालेंगे तीन महीने के अंदर तो वो पेड हो जाता है, वो आपने नहीं करना है, ठीक है। अगर आपको ये लगे नहीं आपको दो से ज्यादा विज्ञापन डालने हैं तो उसका जुगाड़ भी मैं आपको बता देता हूं कि आप अपने परिवार के किसी दूसरे सदस्य के मोबाइल फोन से आप इस OLX मोबाइल ऐप को वहां डाउनलोड कर लीजिएगा और उस मोबाइल नंबर या फोन पर आप फिर से तीन महीने में दो free ऑफ cost विज्ञापन पा जाएंगे, ठीक है। अगर वो भी कम लगे तो परिवार के तीसरे, चौथे, पांचवें किसी भी सदस्य के मोबाइल फोन से ये मोबाइल ऐप डाउनलोड करते जाइए और तीन तीन महीने के लिए दो दो विज्ञापन मुफ्त में पाते जाइए। तीन महीने के बाद आप फिर से दो विज्ञापन मुफ्त में पा जाते हैं। पेड नहीं करना है दोस्तों, किसी भी हालत में पैसा देकर आपको विज्ञापन नहीं डालना है, ओके। सब कुछ free में ही सर्विसेज लेनी है, ठीक है, समझ गए। अब मैं आपको यहां पर विज्ञापन डाल के दिखा देता हूं। सबसे ऊपर जहां लिखा है सैलरी पीरियड, आप यहां पर मंथली चूज कर लीजिए, ठीक है। पोजीशन टाइप जो है, देखिए दोस्तों फुल टाइम चूज कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए नीचे जहां लिखा है एड टाइटल, ठीक है, यहां हम टाइप कर देंगे फ्रेशर्स रिक्वायर्ड, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपने एग्जैक्ट वही इंफॉर्मेशन कॉपी पेस्ट कर देनी है जो फेसबुक पर आपने डाली थी, आपको याद होगा। मैं फिलहाल यहां पर डिस्क्रिप्शन वही कॉपी पेस्ट कर देता हूं, आप कुछ अलग सा भी लिख सकते हैं। उसके बाद जहां नेक्स्ट लिखा है यहां क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप कोई एक फोटो चूज करके OLX के ऊपर भी डाल दीजिएगा। आपने अपनी खुद की फोटो नहीं डालनी है, फिर वो विज्ञापन एक्सेप्ट नहीं होता है OLX की पॉलिसीज के मुताबिक। आप कोई और फोटो डाल दीजिएगा। लोकेशन ये ऑटोमेटिकली आपकी दिखाएगा जो प्रेजेंट लोकेशन है, आप यहां से उसको बदल भी सकते हैं जहां ये एरो का साइन आपको दिख रहा है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहां पर आपका ऊपर नाम लिखा हुआ आएगा, नीचे आपका फोन नंबर लिखा हुआ आएगा। जब आप OLX मोबाइल ऐप को अपने फोन में डाउनलोड करते हैं तो आपका मोबाइल नंबर ऑटोमेटिकली ये ऐप वेरीफाई करती है, ठीक है। उसके बाद नीचे जैसे ही मैं पोस्ट नाउ पर क्लिक कर दूंगा, मेरा ये विज्ञापन OLX मोबाइल ऐप पर 100% free में लाइव हो जाएगा और मुझे लोग कांटेक्ट करेंगे अपने इस काम को करवाने के लिए, यानी कि आपको कांटेक्ट करेंगे अगर आप ऐसा विज्ञापन बनाकर डालते हैं। तो मैंने आपको पूरी डिटेल्स इस मोबाइल ऐप के बारे में भी बता दी है, 100% free है। देखिए दोस्तों, आप लोगों के सबसे ज्यादा कमेंट्स ये आते हैं कि सर कोई कमाई का ऐसा तरीका बताइए जिसके बारे में अभी तक किसी को भी जानकारी ना हो। तो आज के वीडियो में मैंने आपको ऐसा ही तरीका बताया है दोस्तों जिसके बारे में अभी तक शायद किसी को भी जानकारी है ही नहीं। मैंने आपको Resume Website banana सिखाया, मैंने आपको यह भी सिखाया कि उसमें क्लाइंट का एक इंट्रोडक्शन वीडियो भी कैसे डालना है। उसके अलावा मैंने आपको क्लाइंट पकड़ना भी सिखाया और वो भी आपके मोबाइल फोन से ही। अगर आप इतना भी कर लेंगे तो आप कमाई जरूर कर पाएंगे।
इसके अलावा अगर आप एक फुल टाइम जॉब ढूंढ रहे हैं, अभी तक मिली नहीं है, तो मैंने काफी वीडियोस बनाकर YouTube पर डाल रखे हैं कि फुल टाइम जॉब जल्दी से जल्दी कैसे पा जाएं। मैंने उन वीडियोस की एक प्लेलिस्ट बनाकर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप उन वीडियोस को भी देख लीजिए। हो सकता है आपकी खुद की एक फुल टाइम जॉब भी जल्दी से जल्दी लग जाए। तो ये थी video friends, thank you very much.